Hello, good morning to all of you friends. मैं दीपक कुमार आप सबका स्वागत करता हूं। Today we are going to discuss the questions of UPSC mains examination which was asked in 2003 2023 mains exam. See friends, सबसे पहले दो चार बातें करेंगे कि किस तरह के ट्रेंड है, किस तरह के क्वेश्चंस आ रहे हैं। पिछले कुछ सालों में देखा जा रहा है कि जो क्वेश्चन है वो डायरेक्ट नहीं आ रहे हैं सर। मतलब अब डायरेक्ट जो पहले दस साल पहले क्वेश्चंस आते थे कि what is the difference between tropical and temperate cyclones, अब इस तरह के क्वेश्चंस नहीं आ रहे। क्वेश्चंस में हल्का सा वेरिएशंस आ रहा है। अब दो या तीन टॉपिक को मिलाकर एक नया क्वेश्चन का क्रिएशन किया जा रहा है। दो या तीन टॉपिक ही नहीं, एक ही सब्जेक्ट का नहीं, इवन दो सब्जेक्ट मिलाकर एक नया क्वेश्चन का निर्माण किया जा रहा है। जैसे कि हिस्ट्री और ज्योग्राफी। अभी हम देखेंगे दो तीन क्वेश्चन जिसमें हिस्ट्री, आपको आपका एंशिएंट हिस्ट्री और ज्योग्राफी दोनों को मिलाकर एक नया क्वेश्चन का निर्माण किया गया है। उसी तरह ज्योग्राफी और आर्ट एंड कल्चर मिलाकर एक नया क्वेश्चन का निर्माण किया गया है। ज्योग्राफी और इकोनॉमिक्स का मिलाकर एक नया क्वेश्चन का निर्माण किया गया है। इसका मतलब ये है कि जो क्वेश्चन है वो डायरेक्ट नहीं पूछे जा रहे हैं। क्वेश्चंस को घुमा फिराकर थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा करके जो आपको सोचने पर मजबूर करे, इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। हम देखेंगे एक एक क्वेश्चन करके। अगर हम 2023 की मेंस की बात करें, if you talk about the 2023 mains और पेपर वन की हम बात करते हैं, तो पेपर वन में आपको पता है कि ज्योग्राफी, हिस्ट्री और सोसाइटी से क्वेश्चंस आते हैं। अब मेरी बात ध्यान से सुनिए, हर साल पेपर वन में जो कि 250 मार्क्स का होता है, अप्रोक्सीमेटली ऑन एन एवरेज 110 से लेकर 120, 130 क्वेश्चंस ज्योग्राफी के होते हैं। पिछले पाँच छः साल में हम देखें, एक ट्रेंड देखें तो 250 में से 110, 120 क्वेश्चंस ज्योग्राफी के होते हैं और इस साल भी वैसे ही रहा लगभग। इस साल भी लगभग 110 मार्क्स के क्वेश्चंस ज्योग्राफी से पूछे गए हैं। और इस बार अच्छी बात यह है कि ज्योग्राफी के जो क्वेश्चन है वो थोड़े से करने वाले हैं। मतलब कभी-कभी क्वेश्चन इस तरह से आ जाते थे कि क्वेश्चन को समझने में दिक्कत होती थी कि क्वेश्चन पूछना क्या चाहता है। क्वेश्चन इस बार डायरेक्ट है, लेकिन हाँ दो तीन सब्जेक्ट मिलाकर नया क्वेश्चन का निर्माण किया गया है। हम देखेंगे किस किस तरह का क्वेश्चन है। जैसे कि पहला ही क्वेश्चन, अब क्लास स्टार्ट करने से पहले, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं दो तीन चीजें बताना चाहता हूं कि आने वाले एग्जाम में 2024-2025 की अगर हम तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए हमें क्या है कि होलिस्टिक तैयारी करना पड़ेगा। हमें अपनी जो सोच है, जो थिंकिंग है, उसको ब्रॉड करना पड़ेगा। दो तीन सब्जेक्ट का एक साथ मिलकर किस तरीके से हमें क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं, होलिस्टिक हमें तैयारी करना पड़ेगा। अगर हम सोचे कि ज्योग्राफी में सिर्फ ज्योग्राफी का क्वेश्चन आएगा, हिस्ट्री में सिर्फ हिस्ट्री का क्वेश्चन आएगा, जी नहीं, अब ऐसा नहीं होगा। इसीलिए सारे सब्जेक्ट का knowledge, geography, history, economics, polity, आपको सारे सब्जेक्ट का नॉलेज और सारे सब्जेक्ट का नॉलेज मिलाकर जब आप उत्तर लिखोगे, सारे एस्पेक्ट्स आएंगे आपके उत्तर में, वो एक अच्छा और एक इंपॉर्टेंट, एक महत्वपूर्ण आंसर का निर्माण करेगा। सी लिसन, देखते हैं, एक एक क्वेश्चन डिस्कस करते हैं कि किस तरह का क्वेश्चन पूछा गया है इस बार 2023 के मेंस में। First will discuss each and every question carefully. Listen, पहला क्वेश्चन बोलता है कि प्राचीन भारत के विकास की दिशा में भौगोलिक कारकों की भूमिका को स्पष्ट कीजिए, यानी कि explain the role of geographical factors towards the development of ancient India. This is the first question paper 1 in 2023 mains. Now listen, इसमें आप अगर ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ते हैं तो दो सब्जेक्ट आपको कहीं ना कहीं नजर आता है, एक ज्योग्राफी और दूसरा आपका हिस्ट्री, और हिस्ट्री में भी एंशिएंट हिस्ट्री। एंशिएंट हिस्ट्री हम कह सकते हैं कि पेपर 1 का बेस्ट क्वेश्चन, क्यों? क्योंकि पेपर 1 में आपको पता है ज्योग्राफी भी होता है और हिस्ट्री भी होता है, और ज्योग्राफी और हिस्ट्री मिलाकर एक नया क्वेश्चन का निर्माण किया गया है। पेपर 1 का बिल्कुल जो क्वेश्चन होने चाहिए वैसा क्वेश्चन पूछा गया है, यानी कि इसमें ज्योग्राफी, अब कुछ लोगों का यही पता नहीं कर पा रहे हैं, कुछ लोगों का ये कहना है कि ज्योग्राफी का क्वेश्चन है, कुछ का कहना है कि हिस्ट्री का क्वेश्चन है। हमें क्या फर्क पड़ता है, हमें उत्तर से मतलब है, क्योंकि आपको उत्तर लिखना है, अब ज्योग्राफी का हो या हिस्ट्री का हो। अब मेरी बात ध्यान सुनिए, इसमें पूछा जा रहा है कि जो भारत का जो एंशिएंट हिस्ट्री है, जो प्राचीन भारत है, उसका निर्माण करने में भारत का जो ज्योग्राफी है, जो भूगोल है, उसका कितना इंपॉर्टेंस है। यानी कि कहीं ना कहीं हमें geography, the geography of India, Bharat का भूगोल and the ancient history of India, यानी कि प्राचीन भारत, दोनों का एक दूसरे पर क्या ओवरलैप है, दोनों का एक दूसरे पर क्या डिपेंडेंसी है, दोनों का निर्माण होने में एक दूसरे में क्या रोल है, वो हमें डिस्कस करना है। We have to discuss the importance of ancient history and geography together. See, listen carefully. अब इस क्वेश्चन को दो तरीके से अप्रोच किया जा सकता है। जो मुझे बेस्ट लगता है उस तरीके से हम करेंगे क्या कि आप अपने भारत को, जब हम अपने भारत का जो मैप देखते हैं, देखते हैं कि नॉर्थ में, उत्तर में पूरा का पूरा माउंटेन्स है, हिमालय है, कश्मीर से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक। नीचे में तीन साइड से पानी है, peninsular India, the water is surrounded from the three sides of India, that is the Arabian Sea, Bay of Bengal and the Indian Ocean. और पहले हम ज्योग्राफी को समझते हैं, अपने भारत की ज्योग्राफी को समझते हैं कि नॉर्थ में देखें तो पूरा का पूरा क्या है, माउंटेन है, फ्रॉम अरुणाचल प्रदेश टू जम्मू कश्मीर। नीचे में देखें तो तीन साइड से पानी है, Arabian Sea, Indian Ocean and Bay of Bengal. The three side of India is surrounded by water and that's why they, it, it is known as peninsular India. Peninsular means area surrounded by water from the three sides. अब देखिए, अब हमें इस ज्योग्राफी को दिमाग में रखकर ये डिसाइड करना है और ये उत्तर देना है कि ये जो ज्योग्राफी है भारत का, ये जो इंडिया का जो ज्योग्राफी है, जो भारत का भूगोल है, वो इंडिया का एंशिएंट हिस्ट्री का निर्माण करने में किस तरह से भूमिका अदा किया है। How this geography play an important role in the creation of the ancient history of our country India. अब देखिए, मेरी बात ध्यान सुनिए, एक एक चीज को हम एनालाइज करेंगे कि किस तरह से कौन सा ज्योग्राफिकल फैक्टर अपने इंडिया का एंशिएंट हिस्ट्री का निर्माण करने में किस तरह से सहायक बना है। सबसे पहले हम अपने हिमालय की बात करते हैं। हिमालय, Himalaya, how Himalaya played an important role in the creation of the ancient history of India. See, Himalaya, Himalaya आपको पता है कि जो हमें एक सिक्योरिटी भी देता है फ्रॉम द फॉरेन इन्वेजन, बाहरी आक्रमण से हमें सुरक्षा भी देता है, और साथ साथ और साथ साथ इसी हिमालय में पासे से दर्रे हैं जो कि हमें एक दूसरे दू, दूसरे देशों से ट्रेड्स में भी मदद करता है। ये जो हिमालय जो जम्मू कश्मीर से अरुणाचल प्रदेश तक स्थित है, ये हिमालय हमें फॉरेन इन्वेजन से यानी कि बाहरी आक्रमण से हमें बचाता है। और इसी हिमालय में आपको पता है कि बहुत सारे पासेस है, जैसे कि खाइबर पास है, जैसे कि सिपकिला पास है, जैसे कि आपका नथुला पास है, जैसे कि बोमडीला, बहुत सारे पासेस है। पासेस मीन्स दर्रे, जो हिमालय के बीच में, जो पहाड़ों के बीच में किसी नदी द्वारा बनाए हुए रास्ते को हम पासेस कहते हैं। अब इसी पासेस से एंशिएंट हिस्ट्री में ट्रेड्स भी हुए हैं। इसी पासेस से बहुत सारे लोग इंडिया में, जैसे फाहियान, बहुत सारे लोग आए भी हैं। इसी पासेस से हमारा अब बहुत सारी बिजनेस यानी कि ट्रेड्स में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। तो ये जो पासेस है, ये जो हिमालय है, पहले हमें क्या करता है, सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है ताकि फॉरेन से कोई बाहरी कोई इन्वेजन ना हो, कोई आक्रमण ना हो। और यही हिमालय, इसी हिमालय में जो पासेस है वो हमें ट्रेड्स में मदद करता है। और इसी से आपने, आपने बहुत सारे एंशिएंट हिस्ट्री में पढ़ा होगा, बहुत सारे लोग भारत में आए हैं इसी पासेस के द्वारा, जैसे फाहियान, बहुत सारे लोग हैं जो कि आए हैं भारत में और भारत के एंशिएंट हिस्ट्री में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। सो, क्या जो हिमालय हमें सिक्योरिटी प्रदान करने के साथ साथ एक हमारी आने जाने के लिए रास्ता भी देता है, पासेस भी देता है, तो क्या यह हमारे लिए एक एंशिएंट हिस्ट्री का क्रिएशन में मदद किया है कि नहीं किया है? दूसरा, इसी हिमालय से, लिसन, इसी हिमालय से आपको पता है कि बहुत सारी रिवर्स निकलती है, हिमालयन रिवर्स, जैसे कि इंडस हो गई, जैसे कि इंडस हो गई। इसी हिमालय से बहुत सारी रिवर्स निकलती है। लाइक अगर हम कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट रिवर्स की बात करें, इंडस हो गई, सतलज हो गई, ब्रह्मपुत्रा हो गई, गंगा, बहुत सारी नदियां निकलती है हिमालयन रिवर्स। क्या ये हिमालयन रिवर्स हमारी एक एलुवियल सोइल्स का निर्माण करने में मदद करती है? आपको पता है कि one of the most fertile land in the world and one of the most flattest land as well as the plain area of the world and with the most fertile land, यहाँ पर सबसे ज्यादा पॉपुलेशन की डेंसिटी है, गंगेटिक प्लेन्स। तो ये Gangetic plains, the alluvial soils, the great plains of India का निर्माण क्यों हुआ है? Due to the Himalayan rivers. और यहाँ पर बहुत सारी संस्कृति का डेवलपमेंट हुआ है, यहाँ पर बहुत सारे साम्राज्य का डेवलपमेंट हुआ है, जैसे कि मगध। मगध यहाँ पर जैसे कि महाजनपद आपने सुना होगा, जैसे ही आर्यंस ईस्टवर्ड, ईस्ट के तरफ गए, ईस्ट वार्ड क्यों गए? क्योंकि Gangetic plains one of the most fertile land in the world. Gangetic plains बहुत ज्यादा फर्टाइल था, वहां पर आर्यंस गए। जब वहां पर आर्यंस गए तो वहां का रेवेन्यू जनरेट ज्यादा होने स्टार्ट हुआ, रेवेन्यू वहां ज्यादा जनरेट होने लगा। रेवेन्यू जब ज्यादा जनरेट हुआ तो वहां के जो भी प्रोविंसेस थे, वहां पे जो भी राजा थे वो ज्यादा पावरफुल हुए, ज्यादा, क्योंकि पहले के समय में प्राचीन भारत में एंशिएंट हिस्ट्री में क्या होता था, revenue one of the most factor. तो रेवेन्यू अगर ज्यादा होने लगे तो वहां के जो किंग्स थे, जो वहां के प्रोविंसेस थे, वो ज्यादा पावरफुल हुए, ज्यादा पावरफुल हुए, वहां महाजनपद का निर्माण हुआ। तो क्या हम कह सकते हैं कि रिवर्स के थ्रू, जो हिमालय से रिवर्स निकलती है, उसके वजह से यहां पर the great plains of India का निर्माण हुआ। ग्रेट प्लेन्स ऑफ इंडिया जो कि one of the most fertile soil in the world है, alluvial soil, great plains of India का निर्माण हुआ। और उसकी वजह से यहां पर लोग आकर ज्यादा रहने लगे, क्योंकि फर्टाइल थी, एग्रीकल्चर के लिए ज्यादा थी, रेवेन्यू ज्यादा जनरेट हुआ, प्रोविंसेस ज्यादा पावरफुल हुए और यहाँ महाजनपद का निर्माण हुआ। तो क्या महाजनपद जो कि हमारे एंशिएंट हिस्ट्री का पार्ट है, उसमें भारत की ज्योग्राफी का रोल है कि नहीं? ऑफकोर्स है। तीसरा, आपने पढ़ा होगा Indus valley civilization, Indus valley civilization, Sindhu सभ्यता, सिंधु घाटी की सभ्यता आपने पढ़ा है। इंडस वैली सिविलाइजेशन इंडस नदी के किनारे बना। तो क्यों बना? क्योंकि वहां पर रिसोर्सेज थे, उस समय पानी की अवेलेबिलिटी थी। दूसरा, पानी थी तो एग्रीकल्चर था, एग्रीकल्चर था, वहां लोग बसे और इंडस वैली सिविलाइजेशन का निर्माण हुआ। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन का निर्माण क्यों हुआ? Why the Indus valley civilization was created? क्योंकि वहां पर रिवर्स थी इंडस। क्या ये भारत के जो इंडस रिवर है, क्या ये इंडस वैली सिविलाइजेशन में निर्माण करने में सहायता किया? तो क्या ज्योग्राफी एंशिएंट हिस्ट्री से लिंक करता है कि नहीं करता है? दूसरा, जैसे हमने हिमालय की बात किया कि हिमालय हमें सिक्योरिटी भी देता है और हिमालय से जो पासेस है, जो दर्रे हैं, वो ट्रेड्स में भी हमें मदद करता है। वहीं हिमालय, आपको पता है कि अगर अगर हिमालय नहीं होता तो जो इतनी अच्छी मानसून के दौरान हमें इंडिया में बारिश होती है, जिस पर 50%, मोर देन 50% एग्रीकल्चर हमारा डिपेंडेंट है और मोर देन 50% अपने भारत के लोग एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। तो भारत के क्षेत्र में जो इतनी अच्छी मानसून होती है, क्यों होती है? क्योंकि one of the most factor is Himalaya. Himalaya करता क्या है आप सभी को पता है, आप सबने पढ़ा होगा। ये फर्स्ट फर्स्ट क्वेश्चन, इसलिए मैं थोड़ा ज्यादा टाइम ले रहा हूं। आप सभी को पता है कि जैसे ही मानसून की हवाएं आती है, आपको पता है कि मानसून की हवाएं दो ब्रांच में आती है, ये है अरबियन सी ब्रांच एंड दूसरा है बे ऑफ बंगाल ब्रांच। अगर हिमालय नहीं होता तो ये सारी की सारी मानसून की हवा उधर चाइना और साइबेरियन रीजन में चली जाती। भारत में इतनी अच्छी बारिश नहीं होती, और भारत में अगर जब बारिश नहीं होती तो भारत का एग्रीकल्चर इंपैक्ट हो जाता, और भारत का अगर एग्रीकल्चर इंपैक्ट होता तो आपको पता है कि अभी भी 2023 में भी मोर देन 50% लोग एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। तो अगर बारिश नहीं होगा तो एग्रीकल्चर इंपैक्ट होगा, एग्रीकल्चर इंपैक्ट होगा तो मोर देन 50% अपने देश की जनसंख्या इंपैक्ट हो जाएगी और उस तरह से पूरी पूरी, पूरी की पूरी इकोनॉमी हिल जाएगी।
तो ये जो हिमालय है, ये जो हिमालय है हमें मानसून में हेल्प करता है। तो क्या ये अपनी जो ज्योग्राफी है वो हमें हेल्प कर रही है कि नहीं कर रही है? दूसरा, आपको ये भी पता है कि दो, पहले हमने देख लिया हिमालय, हिमालय, दूसरा रिवर्स, रिवर्स जैसे इसमें आप इंडस वैली सिविलाइजेशन देखिए, या फिर आपको बहुत सारे जैसे साउथ में चोला, कावेरी रिवर्स, उसके बाद चोला या चोल, इधर में महाजन, महा आपका मगध एम्पायर का डेवलपमेंट हुआ। एंशिएंट हिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा मगध एम्पायर। मगध एम्पायर का यहाँ डेवलपमेंट क्यों हुआ, मगध एम्पायर यहाँ ही क्यों हुए? क्योंकि दो तीन रीजन थे, ज्योग्राफी ने उनको पूरा का पूरा सपोर्ट किया। कैसे? एक फर्टाइल लैंड, आपको पता है गंगेटिक प्लेन्स के पास फर्टाइल लैंड है, उपजाऊ मिट्टी है, उपजाऊ मिट्टी है तो एग्रीकल्चर अच्छा होगा। दूसरा रिसोर्सेस, यहां पर ये छोटा नागपुर का जो रीजन है यहां पर सबसे ज्यादा आपको आयरन ओर्स मिलता है, आयरन ओर्स, और दूसरा कोयला। और आपको पता है कि एंशिएंट हिस्ट्री में और एंशिएंट भारत में और एंशिएंट इतिहास में आपको पता है कि लोहा और कोयला मिल गया तो हथियार बनेगा, और हथियार बनेगा तो प्रोविंसेस धीरे धीरे दूसरे पर कब्जा करेगी, पावरफुल होगी। तो यहाँ पर मगध डायनेस्टी, मगध एम्पायर इसलिए डेवलप हुआ क्योंकि यहाँ की जो ज्योग्राफी थी उनको पूरा सपोर्ट किया। कैसे सपोर्ट किया? यहाँ पर रिसोर्सेस थे, गंगेटिक प्लेन्स था, रिसोर्सेस में कोयला और आयरन दोनों था, जिससे हथियार का क्रिएशन किया गया और उससे वो पावरफुल डायनेस्टी बन गई। तो क्या ये यहाँ की जो ज्योग्राफी है, ये जो छोटा नागपुर रीजन, ये जो आपका बिहार झारखंड का जो रीजन है, जो मगध डायनेस्टी को, मगध एम्पायर को डेवलपमेंट में हेल्प किया, क्यों किया? क्योंकि यहाँ की ज्योग्राफी ने उनको सपोर्ट किया। कैसे किया? उपजाऊ मिट्टी, फर्टाइल लैंड, एग्रीकल्चर अच्छा हुआ। दूसरा, यहाँ से गंगा नदी आती है, उनको पानी मिला। तीसरा, यहाँ की रिसोर्सेज आयरन और कोयला, जो कि उनको हर चीज में डेवलपमेंट में काम किया। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि हिमालय हो, रिवर्स हो, ये हमारी एंशिएंट हिस्ट्री में किस तरह से काम किया। अब हम आते हैं दक्षिण भारत में। आप सभी को पता है कि अपने भारत के तीन साइड से पानी है, पेनिनसुलर इंडिया जो इतना बड़ा कोस्टल स्टेट है, जो इतना बड़ा कोस्टल एरिया है अपने भारत का, लगभग सात हजार पांच सौ किलोमीटर, गुजरात से लेकर गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, ये सारा वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, ये सब जो कोस्टल, इतना लंबी जो कोस्ट लाइन से क्या हमारे एंशिएंट हिस्ट्री का निर्माण करने में मदद किया है कि नहीं किया? किया है। कैसे? दो तरीके से। तीनों तरीके, तीनों तरफ से जो पानी था वो बाहरी इन्वेजन को स्टार्टिंग में आने, आने से रोका है। बाहरी कोई इन्वेजन नहीं हुआ, जिससे कारण जो हमारी संस्कृति है, जो हमारा कल्चर है, वो यूनिक बना रहा, वो एक अलग बना रहा। भारत का संस्कृति और कल्चर अलग बना रहा स्टार्टिंग में, एंशिएंट हिस्ट्री में। क्यों? क्योंकि बाहरी इन्वेजन इधर से नहीं हो पाए, क्योंकि तीनों तरफ से क्या था? समुद्र था, पानी है।
लेकिन यही चीज बाद में हमें ट्रेड्स में मदद किया। अगर मान लीजिए तीनों तरीक तीनों तरफ से पानी नहीं होता और इंडिया एक लैंड लॉक्ड स्टेट होता, जब नेपाल जैसा या अफगानिस्तान जैसा, तो आपको पता है 1498 में 1498 में जो वास्को दा गामा आए थे भारत में, क्या वहां पाते? मान लो तीनों तरफ से पानी होता, एक लैंडलॉक स्टेट होता इंडिया, तो क्या वास्को दा गामा आ, आ पाते? नहीं आ पाते। और नहीं आ पाते तो धीरे धीरे उसके बाद जो यूरोपियंस आए थे वो नहीं आते, और हमारी जो हिस्ट्री है, जो हम आज हिस्ट्री पढ़ते हैं, वो हिस्ट्री नहीं होता। जो तीनों तरीके से, जो तीनों तरफ से जो पेनिनसुलर इंडिया के जो तीनों तरफ से जो पानी है, ये हमें हमें दूसरे देशों से बाहरी इन्वेजन से पहले बचाया भी है, जिसके कारण जो अपने देश का, अपने भारत का जो यूनिक संस्कृति है, यूनिक कल्चर है, वो बचा रहा। दूसरा, यही चीज यही चीज हमें बाद में ट्रेड्स और बाहरी चीजों से हमें हेल्प भी किया। तो क्या हम कह सकते हैं कि जो हमारी जो ज्योग्राफी है, ये जो ज्योग्राफी है वो हमारी एंशिएंट हिस्ट्री में और हिस्ट्री क्रिएट करने में मदद किया है। आपने इंडस वैली सिविलाइजेशन में यहाँ पढ़ा होगा धोलावीरा, धोलावीरा पोर्ट, यहाँ से ट्रेड्स होते थे, यहाँ से ट्रेड्स होते थे। तो क्या ये ज्योग्राफी, ये जो ज्योग्राफी है भारत की, क्या एंशिएंट हिस्ट्री का निर्माण करने में मदद किया है कि नहीं किया है? तो हम इस तरीके से दो तीन पॉइंट को दिमाग में रखकर, पहला Himalaya, the presence of Himalaya in our country from the Jammu Kashmir to Arunachal Pradesh, second rivers, third आपका peninsular India, India surrounded from the three sides, peninsular India, चौथा कि अपनी भारत का जो भूगोल है, भारत की जो ज्योग्राफी है, अपने एंशिएंट हिस्ट्री में पढ़ा होगा कि बहुत सारे कैप्स इस एरिया में बनाए गए हैं, महाराष्ट्र के एरिया में। क्यों? क्या ये कैप्स एलुवियल सोइल से बन सकते हैं? बिहार उत्तर प्रदेश में ये कैप्स बन सकते हैं? क्या बिहार और उत्तर प्रदेश की जो मिट्टी है, जो ज्योग्राफी है, वो अज-, अपने Ajanta caves, Elephanta caves, Ellora caves, बहुत सारे कैप्स महाराष्ट्र के रीजन में है, आपने पढ़ा होगा एंशिएंट हिस्ट्री में, और ये हिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा। क्या ये कैप्स का निर्माण भारत के किसी और एरिया में हो सकता है? नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि वहां की ज्योग्राफी सपोर्ट नहीं करेगी। जिस एरिया में एलुवियल सोइल से, क्या उस एरिया में आप कैप्स का निर्माण कर सकते हो? नहीं कर सकते हो, क्योंकि वहां की ज्योग्राफी सपोर्ट नहीं करेगी। यहां की ज्योग्राफी सपोर्ट किया, यहां पर ब्लैक मिट्टी है, ब्लैक सोइल है, आप सभी को पता है, ड्यू टू इग्नियस, इग्नियस रॉक से बना हुआ है। तो क्यों? वोल्केनिक इरप्शन से बना हुआ है यहाँ की मिट्टी, जिसको ब्लैक सोइल कहते हैं, जिसको रेगुर सोइल भी कहते हैं, जिसको हम अलग अलग सेल्फ फ्लोइंग सोइल भी कहते हैं, बहुत सारे नाम से जाना जाता है। तो ये कैप्स यहाँ पर Ajanta cave, Elephanta caves, Ellora caves, बहुत सारी कैप्स है। क्यों? क्योंकि यहाँ की ज्योग्राफी ने उसको हेल्प किया बनने में। दूसरा, इस तरीके से हम अपने आंसर को चार से पांच पॉइंट ले, लेकर अपने आंसर लिख सकते हैं। हमारे दिमाग में हिमालय, हिमालय का इंपॉर्टेंस होना चाहिए कि हिमालय अपने एंशिएंट हिस्ट्री को निर्माण करने में कैसे मदद किया, हमें प्रोटेक्शन दिया। दूसरा, वही हिमालय में पासेस से जो हमें ट्रेड्स में हेल्प किया। दूसरा, रिवर्स, रिवर्स के आसपास हमेशा आपकी डाइवर्सिटी रही, रिवर्स के आसपास हमेशा आपकी क्या रहा, पॉपुलेशन जनसंख्या ज्यादा रहा। क्यों? क्योंकि वहां पर मिट्टी एलुवियल सॉइल से। दूसरा कि अगर मिट्टी है, पानी है तो वहां खेती होगी, तो लोग ज्यादा रहने लगे, लोगों की जनसंख्या घनत्व तो ज्यादा हो गया, डेंसिटी ज्यादा हो गई। तीसरा, आप इंडस वैली सिविलाइजेशन, कोई भी सिविलाइजेशन देख लीजिए, नीचे में चोल देख लीजिए। चौथा, आप जो भी केव्स की बात किया। पांचवा, जो आपका पेनिनसुलर इंडिया है, ये हमें मदद किया। कैसे मदद किया है? हमें स्टार्टिंग में बाहरी देशों के आक्रमण से मदद, हेल्प बचाया है, और दूसरा कि हमें ट्रेड्स में मदद किया। इस तरीके से हमारा आंसर ये हो सकता है। दूसरा, अब आप बोलोगे सर इसका हम इंट्रोडक्शन कैसे लिख सकते हैं? आप सभी जानते हो कि हिस्ट्री के जो जनक है उन्हें कहते, उनका नाम है Herodotus. Father of history is known as Herodotus. Herodotus ने एक बात कही थी कि कह सकते हैं, हेरोडोटस ने एक बात कही थी कि किसी भी जगह का ज्योग्राफी वहां की हिस्ट्री को डिटरमाइन करती है, और किसी भी जगह का जो हिस्ट्री है वहां की ज्योग्राफी को डिटरमाइन कर, करती है। हेरोडोटस ने एक बात बोली थी, all history should be, all history must be treated, all history must be treated geographically, geographically and all, and all geography, all geography must be treated, must be treated historically, must be treated historically. It means that historically, it means that किसी भी जगह का जो ज्योग्राफी है वो वहां की हिस्ट्री को डिटरमाइन करती है, और किसी भी जगह का जो हिस्ट्री है वहां की ज्योग्राफी पर डिपेंड करती है। यानी कि ज्योग्राफी और हिस्ट्री कहीं ना कहीं एक दूसरे पर डिपेंडेंट है, कहीं ना कहीं एक दूसरे पर कोई इंपैक्ट डालती है। यानी कि एक इसी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन upsc ने पूछा था कुछ सालों पहले कि भारत में पानीपत का जो रीजन है, दिल्ली के जो वेस्ट साइड में जो पानीपत का रीजन है, वहां पर इतनी ज्यादा लड़ाइयां क्यों हुई है? आपने हिस्ट्री में पढ़ा होगा, पानीपत वन, पानीपत टू, पानीपत, बहुत सारी लड़ाइयां हुआ है। क्यों इस क्षेत्र में इतनी लड़ाइयां क्यों, क्यों हुआ है? यहां मान लीजिए दिल्ली है, पानीपत के रीजन में इतनी ज्यादा लड़ाइयां क्यों हुआ है? क्योंकि आप सभी को पता है कि यहां से जो भी फॉरेन इन्वेजन आते थे, यहां की ज्योग्राफी, यहां प्लेन एरिया है, इधर रिवर से यहां पर सबसे ज्योग्राफी जो सपोर्ट करती थी वार के लिए, बिल्कुल प्लेन एरिया है। दूसरा, यहां पर जो वार के लिए, जो लड़ाइयों के लिए जो जगह चाहिए था, प्ले, पहले के समय में आपको पता है कि घोड़ा हाथी सबसे लड़ाइयाँ होती थी, तो प्लेन एरिया उनको मिलता था, इधर रिवर इधर जा नहीं सकते थे और यहाँ पर लड़ाई होती थी। तो यहाँ पर लड़ाइयाँ इतनी क्यों हुई है, जो कि हिस्ट्री का पार्ट है, क्योंकि यहाँ की ज्योग्राफी ने सपोर्ट किया है। पानीपत में इतनी ज्यादा लड़ाइयाँ क्यों हुआ है? क्योंकि वहां की जो लड़ाई मतलब हिस्ट्री और वहां की ज्योग्राफी ने सपोर्ट किया है। तो हम कह सकते हैं कि हिस्ट्री और हिस्ट्री और ज्योग्राफी एक दूसरे पर कहीं ना कहीं एक दूसरे को इंपैक्ट डालती है।
और गेटिंग माय पॉइंट? तो जब आप आंसर लिखोगे आप स्टार्ट कर सकते हो इंट्रोडक्शन से। आप इंट्रोडक्शन में क्या लिख सकते हो? सबसे पहले आप इंट्रोडक्शन में लिखिए कि the father of history said that all history must be treated geographically and all geography must be treated historically. क्योंकि जब आप किसी का कोटेशन डालते हो, किसी बड़े इंसान का या किसी बड़े ऑर्गेनाइजेशन का, तो वो आपके उत्तर को ज़्यादा इंपैक्टफुल बनाता है। ठीक है, तो आप इस तरह से इसको स्टार्ट कर सकते हो। दूसरा, जब आप बॉडी में आते हो, आपको पता है कि जो 10 मार्क्स का क्वेश्चन होते हैं उसमें आपको 150 वर्ड्स में लिखना होता है। You have to write your answer in 150 words. 150 words में आपको दो पेज मिलते हैं, याद रखिएगा, आपको दो पेज मिलते हैं। इसमें भी आपने upsc का पेपर देखा होगा कि इसके बॉक्स के अंदर ही आपको लिखना है। ठीक है, तो आप इंट्रोडक्शन में लिखिए हेरोडोटस की बातें। दूसरा, आप जब बॉडी में आइए तो बॉडी में हिमालय के बारे में डिस्कस कीजिए, रिवर्स के बारे में डिस्कस कीजिए, पेनिनसुलर इंडिया के बारे में डिस्कस कीजिए, दूसरा कैप्स जो मैंने डिस्कस किया उसके बारे में डिस्कस कीजिए। ये सारी चीजें आपके बॉडी में आना चाहिए। तीसरा कि जब आप कंक्लूजन लिखते हो कि इसका कंक्लूजन कैसे दे सकते हैं, से कंक्लूजन में आप दो तीन चीजें लिख सकते हो कि किसी भी देश का जो हिस्ट्री है, जो ज्योग्राफी है वो कभी चेंज नहीं होता, जो ज्योग्राफी है वो हमेशा यही रहेगा, और ये जो ज्योग्राफी है वो आने वाले समय को निर्धारित करेगा। कैसे? आपने सुना होगा इंटरनेशनल रिलेशन में आजकल एक बातें चल रही है कि आने वाला जो समय है वो एशिया कॉन्टिनेंट का है। यूरोप का आपको पता है इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन हुआ 1750 के आसपास, उसके बाद यूएसए का समय था। अब जो आने वाला समय है, जो आने वाले डिकेड्स है, वो एशिया का, एशिया का होने वाला है, एशिया महाद्वीप का, एशिया कॉन्टिनेंट का होने वाला है। इंडिया, चाइना, जापान, ये सब देशों का होने वाला है। और ये कहा जा रहा है कि आने वाला समय में उस दे, वो देश सबसे ज्यादा वर्ल्ड पर इंपैक्ट डालेगा जिस वर्ल्ड का कंट्रोल होगा इंडियन ओशन पर। क्यों? क्योंकि अगर आप वर्ल्ड एशिया कॉन्टिनेंट में देखोगे, चाहे वो इंडिया हो गया, चाहे चाइना हो गया, चाहे जापान हो गया, कुछ भी है, इसी रूट से ट्रेड्स होने हैं, इसी रूट से ट्रेड्स होने हैं। तो आने वाले समय में वह देश सबसे ज्यादा इंपैक्टफुल होगा जिसका कंट्रोल इंडियन ओशन पर होगा, जिसका कंट्रोल इंडियन ओशन पर होगा। तो क्या ये ज्योग्राफी आने वाले समय में हमारा जो कहानी है उसका निर्माण करने में मदद करेगा कि नहीं करेगा? करेगा, सिंपल सी बात है। इस तरह से आप कंक्लूजन को पॉजिटिव साइड्स में एंड कीजिए कि जो हमारी ज्योग्राफी है वो हमारे सपोर्ट में है, जो हमारे जो ज्योग्राफी है वो हमारे सपोर्ट में है, और आने वाले समय में एक अच्छी इकोनॉमिक डेवलपमेंट में ये ज्योग्राफी हमें मदद करने वाली है। So in this way you can conclude your answer. Got it? ये जो पहला क्वेश्चन था इसलिए हम लोग थोड़ा ज्यादा समय ले लिए। अब फटाफट हम चलते हैं दूसरे क्वेश्चन पर। लगभग 10 क्वेश्चन पूछे गए हैं इस बार ज्योग्राफी में।
दस क्वेश्चन में पांच क्वेश्चन ऐसे हैं जो दस मार्क्स वाले हैं और बाकी के। Next question, discuss the consequences of climate change on the food security in tropical countries. उस कटिबंधीय देशों में खाद्य सुरक्षा पर जलवायु परिवर्तन के परिणामों की विवेचना कीजिए। इसमें सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है कि की वर्ड्स क्या क्या है। UPSC जो भी क्वेश्चन देती है ना, उसमें दो तीन की वर्ड्स होते हैं और उसी की वर्ड्स मतलब इंपॉर्टेंट जो शब्द है उसी की वर्ड्स के आसपास हमारा उत्तर होना चाहिए। अब इसमें क्या देखो, ऐसा नहीं कि आप जो जानते हो उसमें जाकर लिख देना, जो भी जानते हो, एक क्लाइमेट चेंज आपको सब दिखाई दे दिया और आपने जाकर वहां पर डेढ़ सौ वर्ड्स दो पेज में सिर्फ और सिर्फ क्लाइमेट चेंज के बारे में लिख दिया। जी नहीं, क्लाइमेट चेंज के बारे में कोई भी लिख सकता है। क्लास क्लाइमेट चेंज के बारे में क्लास टेन, नाइन, टेन के बच्चे भी लिख सकते हैं, इलेवन ट्वेल्व के बच्चे भी लिख सकते हैं, लेकिन आप UPSC का पेपर लिख रहे हो, आपसे जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है उसी के आसपास आपका उत्तर होना चाहिए। ऐसा नहीं कि पूछा कुछ और जा रहा है आप उत्तर कुछ और दे रहे हो, पूछा कुछ और जा रहा है आप वही लिख रहे हो जो आपको आता है। जी नहीं। अब इसमें बच्चे करते क्या है, पहले पढ़ेंगे discuss the consequences of climate change, इतना पढ़ेंगे और खुश हो जाएंगे, क्योंकि क्लाइमेट चेंज के बारे में तो लगभग सब, सब जो UPSC की तैयारी करते हैं उनको पता है क्लाइमेट चेंज के बारे में, ग्लोबल वार्मिंग सब कुछ उनको पता है कि उसका इंपैक्ट क्या हो। अब वो क्या करेंगे, क्लाइमेट चेंज लिखेंगे और उसके कंसिक्वेंसेस लिखना शुरू करेंगे। लेकिन याद रखिए कि यहाँ पर इस क्वेश्चन में हमें क्लाइमेट चेंज पर ज्यादा नहीं लिखना है। आपसे पूछा जा रहा है कि क्लाइमेट चेंज का जो कंसिक्वेंसेस है जो फूड सिक्योरिटी पर, और वो भी ट्रॉपिकल कंट्रीज में, दो तीन इसमें कीवर्ड्स है। Listen carefully, discuss the consequences of climate change, जलवायु परिवर्तन का क्या परिणाम है, कहां पर, फूड सिक्योरिटी और किस रीजन में, आपका ट्रॉपिकल कंट्रीज में। तीन इसमें कीवर्ड्स है। तीन क्या क्या कीवर्ड्स है, लिसन केयरफुली। पहला क्लाइमेट चेंज, क्लाइमेट चेंज यानी कि जलवायु परिवर्तन। दूसरा कि फूड सिक्योरिटी यानी कि खाद्य सुरक्षा, और तीसरा कि आपका किस रीजन में, सारे पूरे धरती पर बात नहीं किया गया है, किस रीजन में, यानी कि tropical countries. Tropical countries approximately the countries like the like countries like between Tropic of Cancer and Capricorn, या मान लीजिए थोड़ा मोटा मोटी थर्टी डिग्री नॉर्थ और थर्टी डिग्री साउथ के बीच में जो कंट्रीज है उसमें क्या इंपैक्ट, इंपैक्ट हो रहा है ट्रॉपिकल कंट्रीज। ये तीन कीवर्ड्स है। अब जो आपका उत्तर होगा, जो आपका आंसर होगा, इस कीवर्ड्स के आसपास घूमना चाहिए। अब मान लीजिए आपके पास, देखो आपके पास नॉलेज बहुत होगा इसके बारे में, क्लाइमेट चेंज के बारे में सब विद्यार्थी जानते हैं, लेकिन आपके पास एक प्रॉब्लम ये है कि आपके पास जगह की कमी है, आपके पास जगह की कमी है। आपको सिर्फ और सिर्फ, जैसे मैंने बताया कि 150 मार्क्स के लिए और 150 marks you will get only two page, आपको सिर्फ दो पेज मिलेगा।
दो पेज मिलेगा और इसी पेज में आपको लिखना है। तो प्रॉब्लम ये है मेरे भाई और बहनों कि यहाँ पर जगह की कमी होगी। दूसरा कि जो उत्तर है आपको सात, साढ़े सात, मैक्सिमम आठ मिनट में आपको कंप्लीट करना है। अब इसी सात मिनट में, आठ मिनट में आपको उत्तर सोचना भी है, लिखना भी है, डायग्राम भी बनाना है, सब कुछ करना है। तो देखिए क्यों मैं बोल रहा हूं, क्योंकि अक्सर जो विद्यार्थी होते हैं वो भटक जाते हैं, क्वेश्चन कुछ और होता है, लिखते कुछ और है और फिर एक्सपेक्ट करते हैं कि उनको मार्क्स पूरा मिलेगा। जी नहीं, ये यूनिवर्सिटी के एग्जाम में चलता है। यूनिवर्सिटी के एग्जाम में आप पेज भरो, जितना पेज भरोगे उतना मार्क्स मिलते हैं, ये होते हैं। लेकिन upsc में ऐसा नहीं होता। upsc में जो क्वेश्चन की डिमांड है वो आपको लिखना पड़ेगा। You have to fulfil the demand of the question, you have to write the answer as per the requirements of the question. Question की जो रिक्वायरमेंट है उसके अनुसार आपको उत्तर लिखना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि जो आप जानते हो वो आप लिख रहे हो। तो इसमें तीन कीवर्ड्स हैं। इस क्वेश्चन को ध्यान से एक बार और, और, और पढ़िए आप। Discuss the consequences of climate change on the food security in tropical countries, यानी कि उष्णकटिबंधीय देशों में खाद्य सुरक्षा पर जलवायु परिवर्तन के परिणामों की विवेचना कीजिए। क्लाइमेट चेंज हो रहा है, क्लाइमेट चेंज के वजह से जो फूड सिक्योरिटी यानी कि जो खाद्य सुरक्षा है और खास करके ट्रॉपिकल कंट्रीज में हो रहा है, उसके बारे में आपको लिखना है। यानी कि तीन कीवर्ड से, पहला क्लाइमेट चेंज जलवायु परिवर्तन, दूसरा फूड सिक्योरिटी खाद्य सुरक्षा, और तीसरा ट्रॉपिकल कंट्री यानी कि उष्णकटिबंधीय देशों में क्यों हो रहा है। बाकी देशों में कम हो रहा है लेकिन उष्णकटिबंधीय देशों में ज्यादा इसका इंपैक्ट क्लाइमेट चेंज का फूड सिक्योरिटी पर क्यों हो रहा है, वाई। अब देखिए आपके पास दो पेज है तो आप क्लाइमेट चेंज के बारे में बहुत ज्यादा कुछ लिख नहीं सकते हो क्योंकि आपका जो मेन उत्तर है वो इसका कंसिक्वेंसेस पर है। अब क्लाइमेट चेंज के बारे में आप इंट्रोडक्शन में कैसे इंट्रोडक्शन स्टार्ट कर सकते हो, only by writing the definition of climate change. आप जो प्रस्तावना लिखते हो, जो आप इंट्रोडक्शन लिखते हो, उसमें आपको करना क्या कि सिर्फ और सिर्फ जलवायु परिवर्तन का आपको डिफिनेशन लिख देना है कि जलवायु परिवर्तन क्या है, बस। उसके बाद हम धीरे से क्वेश्चन की डिमांड के आगे बढ़ जाएंगे। अब क्लाइमेट चेंज का भी बहुत लंबा डिफिनेशन आपको नहीं लिखना है। You should not write long definition of climate change. Climate change के बारे में बहुत लंबी डिफिनेशन नहीं होनी चाहिए। क्यों? मेरी बात ध्यान सुनो, क्योंकि आप, मैं बार बार चिल्ला रहा हूं, जगह की कमी होती है वहां पर, जगह और टाइम मेन फैक्टर होते हैं वहां पर। अब क्लाइमेट चेंज की बहुत सारी डिफिनेशन है, there is so many definition of climate change. जलवायु परिवर्तन के आपको बहुत सारी परिभाषा मिल जाएंगे, लेकिन ऐसी परिभाषा लिखना है सिंपल सी, बहुत सिंपल लैंग्वेज में सिंपल परिभाषा दो लाइन में खत्म कीजिए, क्योंकि आपके पास आपका जो इंट्रोडक्शन होता है वो कम से कम बीस से तीस वर्ड्स में खत्म हो जानी चाहिए। तीस वर्ड से ज्यादा आपका इंट्रोडक्शन में नहीं जाना चाहिए। उसी तरह कंक्लूजन तीस से चालीस वर्ड्स में खत्म होनी चाहिए, बाकी के जो पार्ट है वो बॉडी में आ जाना चाहिए। तो क्लाइमेट चेंज की हम परिभाषा कैसे लिख सकते हैं दो लाइन में अगर हमें लिखना हो तो? दो लाइन में अगर हमें क्लाइमेट चेंज की परिभाषा लिखना हो तो हम कह सकते हैं कि the changes, the changes in the, the changes in the system of earth, the changes in the system of earth, अब सिस्टम में क्या हो जाता है, अर्थ का जो सिस्टम है उसमें आपका सिस्टम ऑफ अर्थ, सिस्टम क्या है आपका, एयर, वाटर, सोइल, जो भी ये चीज है, इसको क्या कहते हैं हम, क्लाइमेट चेंज। इसमें आपका बायोस्फीयर, बायोस्फीयर, इसी में आ जाए आपका क्रायोस्फीयर, क्रायोस्फीयर मतलब जहां के टेम्परेचर आपको, ये हम डिस्कस करेंगे ये सारी चीजें। यानी कि जो अर्थ का सिस्टम है, हवा, पानी, ये सब में अगर कोई ना कोई बहुत लंबे समय के लिए बदलाव हो रहा है, इसकी और परिभाषा, सिंपल परिभाषा हम लिख सकते हैं कि changes in, changes in average, average weather of a region, of a region over a long period of time, over a long period of time, long period of time, long period of time. किसी भी जगह का, किसी भी क्षेत्र का, किसी भी एरिया का जो वेदर है, वेदर मतलब जो वेदर मतलब वेदर, सी वेदर और क्लाइमेट में डिफरेंस होता है। वेदर मतलब कुछ समय के लिए होता है और क्लाइमेट मतलब लंबे टाइम, टाइम के लिए होता है। हम कभी वेदर चेंज नहीं करते, हम क्लाइमेट चेंज करते हैं। लेकिन किसी क्षेत्र का अगर वेदर पहले 20 साल 30 साल पहले, लॉन्ग पीरियड मतलब 20 साल दो, दो या तीन डिकेड्स, 20 साल 30 साल पहले कुछ और था वहां पे और अब कुछ और होने लगा है। यानी कि वहां का वेदर 20 साल पहले कुछ और होता था। मान लीजिए अभी चल रहा है अक्टूबर का महीना, अक्टूबर में यहाँ पर शिखर में कुछ और होता था और आज कुछ और हो रहा है। मतलब पहले ज्यादा गर्मी होती थी, अब उससे ज्यादा गर्मी होने लगी। इस तरीके से कैसे, जैसे मान लीजिए टेम्परेचर, टेम्परेचर अगर बहुत ज्यादा बढ़ गया या बहुत ज्यादा घट गया, प्रिसिपिटेशन, प्रिसिपिटेशन मीन्स होता है रेनफॉल, कहीं बारिश बहुत ज्यादा होने लगी है, कहीं बारिश बहुत कम होने लगी है। यानी कि किसी भी जगह का, किसी भी क्षेत्र का जो वेदर है लॉन्ग टर्म में 20 साल 30 साल के कंपेरिजन में या तो बहुत ज्यादा बढ़ गया है या बहुत ज्यादा कम हो गया है, उसी को कहते हैं क्लाइमेट चेंज। तो आपकी जो डिफिनेशन है वो बिल्कुल 2 से 3 लाइन में होनी चाहिए, मैक्सिमम 30 टू 40 वर्ड्स। तो सिंपल सी इसमें हम इसका अगर हम उत्तर लिखें तो हम क्या करेंगे, इंट्रोडक्शन में यानी कि प्रस्तावना में हम क्या करेंगे कि सिंपल से हम क्या करेंगे, definition of, definition of climate change, definition of climate change, जलवायु परिवर्तन की आप परिभाषा लिख दीजिए कि जलवायु परिवर्तन क्या है। फिर हम आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन के डिमांड के अनुसार। क्वेश्चन का डिमांड है कि जो जलवायु परिवर्तन है उसकी जो कंसिक्वेंसेस है, उसके जो परिणाम है वो ट्रॉपिकल कंट्रीज, ट्रॉपिकल कंट्रीज कौन सा है, मान लीजिए मोटा मोटी ये आपका इक्वेटर है, भूमध्य रेखा, ये आपका मान लीजिए, मान लीजिए 30 डिग्री नॉर्थ है और ये 30 डिग्री साउथ है, हम कह सकते हैं ये ट्रॉपिकल कंट्रीज है मोटा मोटी।
The country lies between Tropic of Cancer and Capricorn. मान लीजिए इस क्षेत्र में जो भी कंट्री है, अपना भारत भी इसी में आता है, अपना भारत भी इसी में आता है। इंडिया का जो लगभग लगभग जो आधा एरिया है ट्रॉपिक्स में और आधा जो है वो टेम्परेट में है, क्योंकि कर्क रेखा Tropic of Cancer passes through India, through the eight states of India. दूसरा अफ्रीका के देश है, लैटिन अमेरिका के देश है, साउथ अमेरिका के जो देश है, ये सारे देश में क्लाइमेट चेंज के वजह से जो फूड सिक्योरिटी यानी कि जो खाद्य सुरक्षा पे ज्यादा प्रभाव पड़ रहा है। क्यों? अब देखिए मेरी बात ध्यान सुनिए, हमने देखा कि क्वेश्चन का जो हमारा स्ट्रक्चर है कैसा होना चाहिए। इंट्रोडक्शन में हमने क्लाइमेट चेंज की परिभाषा लिख दिया। अब हम आते हैं बॉडी। बॉडी में क्या करेंगे कि अपने इंडिया का एग्जाम्पल देंगे, एशिया, इंडिया एशिया में हो गया। दूसरा अफ्रीका का एग्जाम्पल देंगे, अफ्रीका के जो देश जो कि ट्रॉपिक्स में आते हैं। और तीसरा अमेरिका, लैटिन अमेरिका का एग्जाम्पल देंगे, लैटिन अमेरिका का हम एग्जाम्पल देंगे। अब मेरी बात ध्यान सुनिए, आप ये भी जानते हो क्लाइमेट चेंज क्या है। किसी भी जगह का वेदर अगर लॉन्ग टर्म में वहां बहुत ज्यादा तापमान बढ़ गया हो या बहुत कम हो गया हो, प्रिसिपिटेशन हो, रेनफॉल बहुत ज्यादा हो रही हो या बहुत कम हो रही हो पहले के कंपेरिजन में, पहले मतलब ऐसा नहीं कि एक दो साल पहले, जी नहीं, बीस साल तीस साल पहले के कंपेरिजन में हो रही, तो उसको हम क्लाइमेट चेंज कहते हैं। क्लाइमेट चेंज का इंपैक्ट भी आप जानते हो कि क्लाइमेट चेंज अगर होता है, क्लाइमेट चेंज अगर होता है तो उसका इंपैक्ट यानी कि परिणाम यानी कि कंसिक्वेंसेस भी आप जानते हो कि जो क्या हो रहा है, ड्रोट, सूखापन बहुत ज्यादा हो रहा है कहीं कहीं, दूसरा कहीं कहीं बारिश बहुत ज्यादा हो रही है, जो एवरेज वर्षा है उससे ज्यादा और रेनफॉल ज्यादा हो रही है। तीसरा कि फ्लैश फ्लड आ रहा है, फ्लैश फ्लड आ रहा है, फ्लड आ रहा है, फ्लैश फ्लड और फ्लड में अंतर है, ठीक है। चौथा आपका आपका कोल्ड वेव आ रही है, हॉट वेव आ रही है, बहुत सारी ये आ रही है। ये सब क्या है, आपके क्लाइमेट चेंज की वजह से जो अल नीनो ज्यादा आ रहा है, फ्रिक्वेंटली आ रहा है। पहले मान लीजिए आठ साल दस साल छह साल आठ साल में एक बार अल नीनो आता था, अब बहुत जल्दी जल्दी आने लगा है, अब तीन साल चार साल में आने लगा। क्यों? क्योंकि ड्यू टू क्लाइमेट चेंज जो सी सरफेस टेम्परेचर है वो राइज हो रहा है, और जैसे ही सी सरफेस टेम्परेचर राइज हो रहा है अल नीनो ला नीना का फ्रीक्वेंटली आना, दूसरा ला नीना जल्दी जल्दी आ रहा है, फ्रीक्वेंटली आ रहा है, और जब ये दोनों आएगा तो इंडिया का मानसून को प्रभावित करेगा। आपको पता है जिस साल अल नीनो आता है उस साल इंडिया का जो मानसून है उसमें एवरेज मानसून से कम बारिश होगी, जिस साल ला नीना आता है उस साल इंडिया के मानसून में एवरेज रेनफॉल से ज्यादा बारिश होती है। ये सब आप जानते हो, यानी कि El Nino, La Nina, Indian Ocean dipole, Madden Julian oscillation, ये सारी चीजें जो भी फैक्टर से क्या हो रहे हैं, ये बहुत जल्दी जल्दी फ्रीक्वेंटली आ रहे हैं। पहले जो जो घटना जो क्रिया पांच साल छह साल में एक बार होती थी, अब वो तीन साल दो साल में एक बार होने लगी है। El Nino, La Nina, Indian Ocean dipole, Madden Julian oscillation, जो भी मानसून का इफेक्ट करता है वो क्या वो फ्रीक्वेंटली होने लगा, जल्दी जल्दी होने लगा। अब देखिए एक एक हम आते हैं कि ध्यान से देखिएगा कि हम बॉडी में किस तरीके से आप मैप बना सकते हो।
ट्रॉपिकल कंट्रीज, ये आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और नीचे है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, नीचे है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। अब जो देश इसके बीच में लाई करते हैं, दो, those countries which are situated between Tropic of Cancer and Capricorn means tropical countries. अब ये क्लाइमेट चेंज से ज्यादा प्रभावित हो रहे हैं। These countries are affected much more as compared to the other countries due to climate change and as, as per the, as per the result of the climate change. क्यों? पहली बात, हम एक एक का एग्जांपल लेंगे। अपने डायग्राम में, अपने सॉरी अपने उत्तर में तीनों का एग्जांपल आना चाहिए। अपना इंडिया का तो आना ही चाहिए क्योंकि अपना इंडिया का आधा एरिया लग, लगभग ट्रॉपिकल कंट्री में, अफ्रीका का एग्जांपल आना चाहिए और लेटिन अमेरिका का एग्जांपल आना चाहिए। एक एक का लेते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे इंडिया। इंडिया में क्लाइमेट चेंज को, क्लाइमेट चेंज कैसे प्रभावित कर रहा है, खास करके हमारे उत्तर जाना चाहिए फूड सिक्योरिटी पर। अब क्लाइमेट चेंज के बहुत सारे परिणाम हैं, there so many consequences of climate change, लेकिन कंसिक्वेंसेस जो फूड सिक्योरिटी को इफेक्ट कर रहा है उसको हमें डिस्कस करना है। Those consequences of climate change which are affecting the food security, जो खाद्य सुरक्षा को प्रभावित कर रहा है उसे हमें डिस्कस करना है। मैं बार बार बोलता हूं, जो क्वेश्चन की डिमांड है उसके अनुसार हमें चलना है। अब देखिए इंडिया, अच्छा एक चीज और, अगर आप जब अगर आप स्टार्टिंग कर रहे हो, मेंस की तैयारी अभी पूरी नहीं की हो तो आपको पता नहीं होगा, लेकिन जो लड़के जो साल दो साल से पढ़ाई कर रहे हैं उनको पता है कि जो फूड सिक्योरिटी होता है किसी भी जगह का, किसी भी क्षेत्र का जो फूड सिक्योरिटी होता है उसके चार एस्पेक्ट्स होते हैं। There are four aspects of food security, four aspects of food security. Food security के, खाद्य सुरक्षा के चार पहलू होते हैं। There are four aspects of food security, यानी कि खाद्य सुरक्षा के चार पहलू होते हैं। कौन कौन सा होते हैं ये मैक्सिमम सारे विद्यार्थी जानते हैं, और अगर आप ये जान, चीज जानते हो तो इसका उत्तर लिखना बहुत ही इजी हो जाएगा, बहुत ही इजी हो जाएगा, क्योंकि सारी टॉपिक जो इसी से रिलेटेड है। पहला कि फूड अवेलेबल होना चाहिए, जो खाना है वो उपलब्ध होना चाहिए, पहला। दूसरा कि फूड एसेसेबल होना चाहिए, जो खाना है उसकी पहुंच होनी चाहिए, उसकी पहुंच होनी चाहिए। तीसरा कि जो खाना है उसका यूटिलाइजेशन होनी चाहिए, यानी कि उसका उपयोग होना चाहिए। और चौथा है कि फूड सिक्योरिटी यानी कि खाद्य सुरक्षा स्टेबल होना चाहिए, यानी कि स्थिर होना चाहिए। These are the four aspects of food security. ये चार पहलू है खाद्य सुरक्षा के। अगर आप ये चार पॉइंट जानते हो तो इसका उत्तर लिखना बहुत ही सरल, बहुत ही इजी हो जाता है।
क्या क्या चार पहलू हैं, ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि हमारा जो उत्तर है, हमारे उत्तर में ये फोर पॉइंट आने चाहिए। आपसे सिर्फ क्लाइमेट चेंज के बारे में नहीं पूछा गया है, आपके आपसे सिर्फ क्लाइमेट चेंज के कंसिक्वेंसेस के बारे में नहीं पूछा गया है, आपसे पूछा गया है कि क्लाइमेट चेंज की वजह से खाद्य सुरक्षा पर क्या प्रभाव पड़ रहा है। अब खाद्य सुरक्षा के चार पहलू है, ये चारों एस्पेक्ट्स ऑफ फूड सिक्योरिटी आपके उत्तर में आने चाहिए। कैसे? पहले तो खाना उपलब्ध होना चाहिए, किसी भी क्षेत्र में खाना उपलब्ध होना चाहिए। अगर खाना उपलब्ध नहीं है तो आगे की कहानी अपने आप खत्म हो जाएगी। तो खाना उपलब्ध होना चाहिए, यानी कि food should be available in the region. दूसरा कि मान लो खाना उपलब्ध है, लेकिन जहां लोग भूखे हैं, जहां लोग भूखे प्यासे हैं, जहां फूड की डिमांड है, वहां खाना पहुंच ही नहीं रहा है। आप समझ रहे हो? मान लीजिए पॉइंट ए एक शहर है और पॉइंट बी एक शहर है, खाना उपलब्ध है लेकिन लोग यहां पर भूखे मर रहे हैं और खाना यहाँ पहुंच नहीं रहा है, तो फिर दिक्कत है। तो पहला, खाना उपलब्ध होना चाहिए। दूसरा कि उस खाने का सही जगह पर जहां उसकी जरूरत है, जहां उसकी रिक्वायरमेंट है, जहां नीड्स है, वहां पहुंचना चाहिए। तीसरा कि उसका उपयोग होना चाहिए, यूटिलाइजेशन सही तरीके से होना चाहिए। और चौथा कि उसका जो फूड सिक्योरिटी, जो खाद्य सुरक्षा है, वो स्टेबल होना चाहिए। स्टेबल मतलब मान लीजिए तीनों हैं, मान लीजिए तीनों है, सब कुछ है, खाना भी है, उपलब्ध भी है, सब कुछ है, पहुंच भी रहा है, लेकिन मान लीजिए कि उस देश में जंग चल रही है, लड़ाई चल रही है, दो रिलीजियस ग्रुप में या दो मिलिटेंट ग्रुप में या मिलिट्री के बीच में वहां जंग चल रही है। जैसे आप लीबिया का जानते हो, जैसे आप अभी यूक्रेन और रसिया का एग्जांपल दे सकते हो कि यूक्रेन और Russia is the biggest producer of wheat in the world, entire world. सबसे ज्यादा गेहूं का उत्पादन रसिया और यूक्रेन में, यूक्रेन के क्षेत्रों में होता है, लेकिन वहां भी स्टेबिलिटी नहीं है, स्थिरता नहीं है, और जिसके कारण ये तीनों चीजें वहां कहीं ना कहीं प्रभावित हो रही है। चारों में से अगर एक भी, एक भी कहीं ना कहीं इधर उधर हुआ तो ये हमारी जो फूड सिक्योरिटी है, जो खाद्य सुरक्षा है, उसको प्रभावित करेगी। तो there are four aspects of food security. Once again I am repeating, food available, खाना उपलब्ध होना चाहिए। दूसरा, खाना का पहुंचना चाहिए सही जगह पर। तीसरा कि उसका उपयोग सही से होना चाहिए। और चौथा कि स्टेबल होना चाहिए, यानी कि सिस्टम जो गवर्नमेंट है ये किस पर डिपेंड करता है, ये वहां की गवर्नमेंट पर डिपेंड करता है। फूड सिक्योरिटी स्टेबिलिटी किस पर डिपेंड करता है, वहां की गवर्नमेंट पर डिपेंड करता है। तो अगर मान लीजिए सब कुछ है लेकिन वहां स्टेबिलिटी नहीं है तो दिक्कत हो जाएगी। तो ये आपके उत्तर में आना चाहिए। तो पहला हमने क्या किया, हमने उत्तर में क्या किया, पहला ध्यान सुनिएगा आप लोग, पहला हमने इंट्रोडक्शन में क्लाइमेट चेंज का परिभाषा लिख दिया, जलवायु परिवर्तन का हमने परिभाषा लिख दिया। दूसरा कि फूड सिक्योरिटी का हम अब जब बॉडी में आते हैं तो फूड सिक्योरिटी के फोर एस्पेक्ट्स लिखे। अब हम आते हैं क्वेश्चन के एक और डिमांड है कि ये जो फूड सिक्योरिटी है, जो खाद्य सुरक्षा है, ये ट्रॉपिकल कंट्रीज को ज्यादा प्रभावित क्यों कर रही है क्लाइमेट चेंज के कंसिक्वेंसेस के कारण। अब हम इस पर आते हैं, मेरी बात ध्यान सुनिएगा। जो हमने मैप बनाया था, मैप में हमें जो ट्रॉपिकल कंट्रीज है, सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे इंडिया के बारे में, फिर हम आएंगे अफ्रीकन कंट्रीज के बारे में, और फिर हम आएंगे लैटिन अमेरिका के बारे में। लैटिन अमेरिका के बारे में अब मेरी बात ध्यान सुनिए।
अगर हम इंडिया की बात करते हैं, इंडिया की बात करते हैं, if you talk about our country India, आपको पता है क्लाइमेट चेंज, क्लाइमेट चेंज की वजह से क्या क्या कंसिक्वेंसेस हैं और उसका इंडिया पर फूड सिक्योरिटी पर कैसे प्रभाव पड़ रहा है, ध्यान से सुनिएगा। क्लाइमेट चेंज की वजह से आपको पता है ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, जो अर्थ का एवरेज टेम्परेचर है वो राइज हो रहा है, औसत तापमान बढ़ रहा है पृथ्वी का। दूसरा, जो सी सरफेस टेम्परेचर है, सी सरफेस टेम्परेचर यानी कि समुद्र के पानी है उसकी जो औसत तापमान है वो बढ़ रहा है, सी सरफेस टेम्परेचर क्या हो रहा है, राइज हो रहा है। सी सरफेस टेम्परेचर अगर इंक्रीज हो रहा है तो El Nino, El Nino, La Nina, Indian Ocean dipole, जितनी, जितनी फैक्टर्स है इनकी फ्रीक्वेंटली जल्दी जल्दी आ रहे हैं। इंडियन ओशन डाइपोल हो गया, इंडियन ओशन डाइपोल में तीन होता है, आपको पता है, पॉजिटिव, नेगेटिव और न्यूट्रल। जो पॉजिटिव इंडियन ओशन डाइपोल होता है मानसून में मदद करता है, जो निगेटिव वो हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद, उसके बाद आपने देखा होगा कि अब साइक्लोन्स बहुत जल्दी जल्दी फ्रिक्वेंटली आ रहे हैं। क्यों आ रहे हैं? क्योंकि सी सरफेस टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है। आपको पता है कि जो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स आते हैं, जो बे ऑफ बंगाल में, अरबियन सी में उनका निर्माण होता है, वो सी सरफेस टेम्परेचर पर डिपेंड करते हैं। अगर सी सरफेस का टेम्परेचर, समुद्र के पानी का टेम्परेचर, तापमान जितना ज्यादा होगा उतना ही ज्यादा लो प्रेशर क्रिएट होगा, उतना ही ज्यादा साइक्लोन्स बनने के चांसेस बढ़ जाते हैं। पहले मान लीजिए एक साल में दो या तीन साइक्लोन्स आते थे, अब एक साल में चार पांच साइक्लोन्स आने लगे, यानी कि नंबर ऑफ साइक्लोन्स बढ़ गया है, तो साइक्लोन्स बढ़ गया है। अब ये सारी चीजें, सारी चीजें भारत, ये, ये सब क्या है, कंसिक्वेंसेस ऑफ क्लाइमेट चेंज है, और ये फूड सिक्योरिटी को कैसे प्रभावित करेगा। अब देखिए मेरी बात ध्यान सुनिए, अगर सी सरफेस टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, समुद्र के पानी का जो औसत तापमान इंक्रीज हो रहा है, तो आपको पता है अल नीनो इंक्रीज होगा। अल नीनो आपको पता है कि जिस साल अल नीनो आता है उस साल इंडियन मानसून में बारिश औसत रेनफॉल यानी कि एवरेज रेनफॉल से कम बारिश होती है। अब मेरी बात ध्यान सुनिए, और जिस साल ला नीना आता है उस साल बारिश ज्यादा होती है। और ये दोनों चीजें हमारे लिए सही नहीं है, दोनों चीजें हमारे लिए सही नहीं है। आप कहते हैं, कहते हैं ना कि कोई भी चीज अगर बहुत ज्यादा हो गया, एक्सेस हो गया, वो भी सही नहीं, और कोई भी चीज अगर बहुत कम हो गया वो भी सही नहीं। अगर बारिश नहीं हो रही है तो एग्रीकल्चर इंपैक्ट होगा, और अगर बारिश बहुत ज्यादा हो रही है तो भी एग्रीकल्चर इंपैक्ट होगा। कहीं ना कहीं औसत होना चाहिए, एवरेज होना चाहिए। अब मेरी बात ध्यान सुनिए, अपने देश के एक बार अरुण जेटली ने कहे थे, अरुण जेटली अब तो इस दुनिया में नहीं रहे, one of my favourite leader. एक बार जब वो फाइनेंस मिनिस्टर थे तो उन्होंने बोला था कि I am the finance minister of India, but the real finance minister of India is the Indian monsoon. India के जो रियल फाइनेंस मिनिस्टर है वो इंडियन मानसून है। क्यों कहे थे उन्होंने? अब मेरी बात ध्यान सुनिए, क्योंकि अगर भारत में मानसून अच्छी आई, मानसून के दौरान बारिश ठीक ठाक हुआ, अच्छा हुआ, तो एग्रीकल्चर अच्छा होगा। एग्रीकल्चर अगर अच्छा हुआ तो आज भी मोर देन 50% लोग जो एग्रीकल्चर पर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली डिपेंड है, उनकी सोर्स ऑफ इनकम ठीक हो जाएगी।
जब ये 50 परसेंट लोग हैं हमारे देश के, उनकी इनकम अच्छी हुई, अगर मान लो उनके पास पैसे आए तो क्या करेंगे वो? नहीं नहीं, जैसे जो फार्मर है उनके, उसके पास पैसे आएगा तो ट्रैक्टर खरीदेगा, कुछ ना कुछ खरीदेगा, उसके पास पैसे आएंगे तो मार्केट में क्या होगी, चीजों की डिमांड बढ़ेगी। चीजों का अगर डिमांड बढ़ेगा तो मार्केट से सप्लाई बढ़ जाएगी उस डिमांड को फुलफिल करने के लिए। जब सप्लाई बढ़ेगी मैन्युफैक्चरिंग बूस्टअप होगा, मैन्युफैक्चरिंग अगर बढ़ेगा तो एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा, लोगों को नौकरी मिलेगी, लोगों को नौकरी मिलेगी, उनके पास पैसे आएंगे, फिर से वो नई चीजें कर देंगे, ये पूरे की पूरी इकोनॉमी अपनी सही चलेगी। लेकिन मान लीजिए कि मानसून ही सही नहीं आया, अल नीनो आ गया, ला नीना आ गया, ठीक है, और पूरा का पूरा एग्रीकल्चर इंपैक्ट हो गया। अगर एग्रीकल्चर खराब हुआ तो जो 50 परसेंट लोग हमारे देश के डायरेक्टली और इनडायरेक्टली जो एग्रीकल्चर पर डिपेंड है, उनके पास सोर्स ऑफ इनकम खराब हो जाएगी, उनके पास पैसे नहीं रहेंगे। जब पैसे नहीं रहेंगे तो कोई नया चीज खरीदेंगे नहीं, यानी कि डिमांड ही नहीं रहेगी। और जब डिमांड ही नहीं रहेगा मार्केट में तो सप्लाई बंद धीरे धीरे कम हो जाएगा, यानी कि मैन्युफैक्चरिंग धीरे धीरे कम हो जाएगी। जब मैन्युफैक्चरिंग कम होगी, बेरोजगारी होगी, बेरोजगारी होगी, लोगों के पास पैसे नहीं, पूरा का पूरा इकोनॉमी हिल जाएगी। अब देखिए, अब भारत में जो भी, चाहे वो अल नीनो का इंपैक्ट हो, चाहे वो ला नीना का इंपैक्ट हो, चाहे फ्रीक्वेंट साइक्लोन, आपको पता है कि साइक्लोन जब आता है तो कोस्टल एरिया में बहुत सारी बर्बादी करता है, चाहे साइक्लोन्स हो, ये सारी चीजें क्या है। भारत में ड्रॉट, कुछ क्षेत्र में ड्रॉट बहुत ज्यादा आ रहे हैं, आपको पता है हीट वेव्स, हीट वेव्स या कोल्ड वेव्स, ये सब क्या है? ये सब क्या भारत की जो एग्रीकल्चर है, यानी कि जो खाद्य सुरक्षा है, क्या उसको प्रभावित कर रही है कि नहीं कर रही? कर रही है। तो ये आप सारी के सारे एग्जाम्पल अपने इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में, भारत के संदर्भ में लिख सकते हो। अब हम आते हैं अफ्रीका, अब हम आते हैं अफ्रीका के एग्जाम्पल। अफ्रीका के जो हॉर्न ऑफ अफ्रीका, ये जो ईस्टर्न कंट्रीज है, सोमालिया, केन्या, इथोपिया, यहाँ पर जो कंट्रीज है वहां पर साल में दो बार ठीक ठाक बारिश हो जाती है, साल में दो बार ठीक ठाक बारिश होती है। लेकिन लास्ट थ्री ईयर से, पिछले तीन साल से देखा गया है कि यहाँ पर सूखापन आ रहा है, बारिश नहीं हो रही है, बारिश बहुत कम हो रही है और यहाँ का एग्रीकल्चर इंपैक्ट हो रहा है। ड्यू टू क्लाइमेट चेंज, आपने न्यूज में सुना होगा, एक दो साल पहले बहुत ज्यादा न्यूज में था कि कीड़े मकोड़े, इंसेक्ट आ रहे हैं और पूरा का पूरा क्रॉप्स को डैमेज कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि जैसे ही क्लाइमेट चेंज हो रहा है, आपके एटमॉस्फेयर में ह्यूमिडिटी बढ़ रही है, ह्यूमिडिटी बढ़ रही है, इंसेक्ट आ रहे हैं, वो सारे के सारे कीड़े मकोड़े सारे के सारे क्रॉप्स को डैमेज कर रहे हैं। तो ये आप अफ्रीका के एग्जाम्पल दे सकते हो। अफ्रीका के खास करके ईस्टर्न कंट्रीज, सोमालिया हो, केनिया हो, इथोपिया हो, यहाँ अभी तीन साल से, लगातार तीन साल से बारिश कम हो रही है, ड्रोट लाइक सिचुएशन है और यहाँ का पूरा का पूरा एग्रीकल्चर इंपैक्ट है। तीसरा, अब हम आते हैं लेटिन अमेरिका में। लेटिन अमेरिका में, लेटिन अमेरिका में भी पता है आपको अल नीनो ला नीना का प्रभाव आता है। आपको पता है कि अल नीनो और ला नीना पेरू और चिली को इंपैक्ट करता है।
और अल नीनो और ला नीना जब पेरू को इम्पैक्ट करेगा, वहां के एग्रीकल्चर, वहां के इंफ्रास्ट्रक्चर, ये सबको डैमेज करता है। इस तरीके से आप इंडिया, आप अफ्रीका, लैटिन अमेरिका, आपका इसका एग्जाम्पल दे सकते हो, इसका एग्जाम्पल आप दे सकते हो। तो क्या हमने तीनों एस्पेक्ट को देखा? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, फिर हम क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा तीन कीवर्ड्स था इस क्वेश्चन में। There are three keywords in this question, climate change, जलवायु परिवर्तन, दूसरा फूड सिक्योरिटी, खाद्य सुरक्षा, और तीसरा ट्रॉपिकल कंट्रीज। क्या हमने तीनों के बारे में डिस्कस किया? आपको करना क्या है, इंट्रोडक्शन में क्लाइमेट चेंज का डिफिनेशन लिखो, ज्यादा नहीं, इस पर ज्यादा हमें फोकस नहीं करना क्योंकि आपके पास, मैं फिर से बोल रहा हूं, वहां पर आपके पास जगह की दिक्कत हो जाएगी। दूसरा, इसमें four aspects of climate change ये आना चाहिए, one of the most important, कि इसमें four aspects of climate change आना चाहिए, जलवायु परिवर्तन के चार पहलू आने चाहिए। क्या कहते हैं कि खाना उपलब्ध होना चाहिए, there should be availability of food. दूसरा कि उसका सही एसेसेबल होना चाहिए, यानी कि सही टाइम पर उसका पहुंच होना चाहिए। तीसरा यूटिलाइजेशन, उसका उपयोग होना चाहिए। और चौथा फूड सिक्योरिटी आपका क्या होना चाहिए, स्टेबल यानी कि स्थिर होना चाहिए। ये फोर आने। तीसरा ट्रॉपिकल कंट्रीज में आपको एग्जाम्पल देना है कि भारत में मॉनसून को जो प्रभावित करने वाले जो कारक है, the factors which are affecting the Indian monsoon like El Nino, La Nina, Indian Ocean dipole, Madden Julian oscillations, these are the factors are increasing day by day, year by year, and due to increase of such factors affect the Indian monsoon, and if Indian monsoon is affected, Indian agriculture is in, affected. If Indian agriculture is affected, then more than 50% of people are affected and the Indian economy got affected. इस तरीके से आप लिख सकते हो। अफ्रीका में जो, जो कंट्रीज अफ्रीका में है, अफ्रीका के खास करके ईस्टर्न कोस्ट पर सोमालिया, केन्या, इथोपिया, वो कैसे इफेक्ट हो रहे हैं? पिछले तीन चार साल से वहां पर सूखापन आ रहा है, वहां पर कीड़े मकोड़े ज्यादा आ रहे हैं, इंसेक्ट ज्यादा आ रहे हैं, क्रॉप्स को ज्यादा डैमेज कर रहे हैं। लैटिन अमेरिका में जो कंट्री है वहां पर आप अल नीनो, ला नीना का जो इंपैक्ट है वो दिखा सकते हो। तो क्या हम कह सकते हैं कि अभी तीनों एस्पेक्ट को क्या हमने डिस्कस किया है कि नहीं? क्लाइमेट चेंज, उसका जो कंसिक्वेंसेस है फूड सिक्योरिटी पर और ट्रॉपिकल कंट्रीज, यानी कि जो आपका उत्तर है वो कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं जो कीवर्ड्स है उसके आसपास घूमने चाहिए। अब ये अब जो मैं जैसे स्टार्टिंग में मैंने बोला कि मैक्सिमम विद्यार्थी इसमें क्या करेंगे, क्लाइमेट चेंज और उसके कंसिक्वेंसेस लिख देंगे, what are climate change, global warming, El Nino, La Nina, सब कुछ लिख देंगे, लेकिन जो आगे का है उस पर वो जाएंगे नहीं, या लिखेंगे भी तो स्टार्टिंग के डेढ़ पेज क्लाइमेट चेंज और कंसिक्वेंसेस पर लिख देंगे और बाद में फूड सिक्योरिटी पर थोड़ा बहुत लिख देंगे। इस तरीके से हमारा उत्तर नहीं होना चाहिए। तो हमने दो क्वेश्चन डिस्कस किया, पहला कि भारत का जो हिस्ट्री है और ज्योग्राफी दोनों एक दूसरे को कैसे इंपैक्ट करता है, एंशिएंट हिस्ट्री और ज्योग्राफी। दूसरा कि ट्रॉपिकल कंट्रीज में जो फूड सिक्योरिटी है, जो खाद्य सुरक्षा है, वो किस तरीके से प्रभावित हो रहा है ड्यू टू क्लाइमेट चेंज, जलवायु परिवर्तन के कारण। Let's move to next question.
अब इस क्वेश्चन को देखिए और कैसे देखिए upsc कैसे आपकी भावनाओं के साथ खेल रहा है। आप सोचोगे कि ज्योग्राफी में सिर्फ ज्योग्राफी का क्वेश्चन हो, हिस्ट्री में सिर्फ हिस्ट्री का क्वेश्चन हो, अब इस तरह से क्वेश्चन नहीं आ रहे। One of the best example यहाँ, यहाँ देखिए, Why is the southwest monsoon called Purvaiya easterly in Bhojpur region? How has this directional seasonal winds system influenced the cultural ethos of the region? दक्षिण पश्चिमी मानसून भोजपुर क्षेत्र में पुरवैया क्यों कहलाता है? इसे दिशापरक मौसमी पवन प्रणाली ने क्षेत्र के सांस्कृतिक लोकाचार को कैसे प्रभावित किया है? इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए और इस क्वेश्चन को समझिए। इसमें भी देखिए आप, इसमें ज्योग्राफी प्लस कल्चर को इन्वॉल्व किया गया है। दो सब्जेक्ट का संगम है, दो सब्जेक्ट का मिक्सअप है। मानसून ज्योग्राफी का पार्ट हो गया और उस वहां की संस्कृति यानी कि कल्चर को किस तरह से, वहां की जो पुरवैया है, वहां का जो ईस्टर्लीज है भोजपुर क्षेत्र में, वो वहां की कल्चर को किस तरीके से अफेक्ट करता है, how this easterlies affect the culture of this region Bhojpur, ये क्या है, ये संस्कृति क्या है, कल्चर क्या है, ये आपका। तो क्या हम कह सकते हैं कि अब upsc हमारी भावनाओं के साथ खेल रहे हैं? कैसे कि दो तीन सब्जेक्ट मिलाकर एक नया क्वेश्चन का निर्माण हो रहा है और हमें आने वाले समय में 2024-25 में हमें मेंटली इस तरीके के क्वेश्चन के लिए तैयार रहना पड़ेगा। और इस क्वेश्चन का उत्तर आप इस तरह के क्वेश्चन, सिर्फ इस, इस क्वेश्चन की बात नहीं कर रहा हूं, इस तरह के क्वेश्चन का उत्तर आप सही से तभी लिख पाओगे जब सारे जो मेन सब्जेक्ट हैं, geography, history, economics, polity, science and tech, environment, सारे सब्जेक्ट का होलिस्टिक नॉलेज हो, तभी आपका उत्तर में वो बात आएगी जो upsc को चाहिए। अब देखिए इसमें भी कीवर्ड्स निकालेंगे हम और हमारे जो उत्तर है वो कीवर्ड्स के आसपास घूमेगा। कैसे? पहला कीवर्ड से साउथ वेस्ट मानसून को पुरवैया क्यों कहेंगे? साउथ वेस्ट मानसून को, मानसून को हम ईस्टर्ली यानी कि पुरवैया क्यों कहते हैं? क्वेश्चन तो देखिए, साउथ वेस्ट मानसून, जो मानसून की हवा साउथ वेस्ट से आ रही है यानी कि दक्षिण पश्चिम से आ रही है, उसको हम पुरवैया यानी कि पूरब पुरवैया क्यों कहते हैं? इसका उत्तर हम देखेंगे। दूसरा जो कीवर्ड इसमें है वो है भोजपुर क्षेत्र में, सिर्फ पूरे पूरे इंडिया की बात नहीं किया गया है, भोजपुर रीजन्स ऑफ इंडिया, यानी कि जो हमारा उत्तर है वो इस रीजन के बारे में डिस्कस करना चाहिए। और तीसरा कि यहाँ की कल्चर को किस तरह से इंपैक्ट करता है, यहाँ की संस्कृति को किस तरह से इंपैक्ट करता है। तो there are three keywords in this question. First one is why the southwest, southwest monsoon is known as easterlies, in which region? In the Bhojpur regions of India. And the third one, how this easterlies impact the culture of that region, that is the Bhojpur region.
जो हमारा उत्तर है वो इसी के आसपास घूमना चाहिए। अब देखिए, जब भी मैं मानसून पढ़ाता हूं तो मैं बोलता हूं, या जब भी मैं विंड्स पढ़ाता हूं, टाइप ऑफ विंड्स पढ़ाता हूं आपको, मैं बोलता हूं कि विंड्स का जो नेमिंग होता है, जो नामकरण होता है, वो कैसे होता है। जिस डायरेक्शन से विंड्स आती है उस डायरेक्शन पर उसका नेमिंग होता है। याद रखिएगा, ये आप सभी को पता है कि अगर मान लीजिए ये इक्वेटर है, भूमध्य रेखा है, ये अपने अर्थ का ईस्ट है और ये वेस्ट है। अगर विंड्स ईस्ट से आ रही है, अगर विंड्स ईस्ट से आ रही है तो इसको कहते हैं ईस्टर्लीज। इसको क्या कहते हैं? ईस्टर्लीज। गांव में कहते हैं लोग पूर्वा बह रही है। गांव में जो बड़े बुजुर्ग लोग हैं वो कहते हैं पूर्वा बह रही है। क्यों? क्योंकि पूर्व से आती है। जो विंड्स, ये अर्थ का क्या है? ये अर्थ का वेस्ट है। अगर वेस्ट से आ रही है तो इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं वेस्टर्लीज, यानी कि पछुआ। गांव में लोग कहते हैं पछुआ बह रही है। पछुआ बह रही है मतलब वो विंड पश्चिम से आ रही है। जी <coughs> सॉरी, जिस डायरेक्शन से विंड्स आती है उस डायरेक्शन पर उसका नामकरण होता है। अगर पूर्व से आ रही है पूर्वा, पश्चिम से आ रही है पछुआ, इस तरह से नामकरण होता है। अब क्वेश्चन का पहला, पहला पार्ट देखिए कि जो साउथ वेस्ट मानसून है उसको भोजपुर क्षेत्र में पूर्वैया क्यों कहते हैं। अच्छा, पहले तो एक चीज हमें समझना होगा कि which region of India is known as Bhojpur region. Bharat के किस क्षेत्र को भोजपुर का क्षेत्र कहते हैं? भोजपुर का वो क्षेत्र है जहां पर ऑन एन एवरेज मोटा मोटी भोजपुरी बोली जाती है। कौन सा एरिया है? ये अपना प्यारा सा भारत है। ये जो क्षेत्र है, ये जो क्षेत्र है इसको कहते हैं भोजपुर रीजन। भोजपुर रीजन, यहां पर भोजपुरी बोली जाती है। अब ये कौन सा क्षेत्र है? इसमें बिहार का एरिया आता है, इसमें आपका ईस्टर्न यूपी का एरिया आता है जो कि गोरखपुर हो गया, बनारस हो गया। गोरखपुर जहां से आदित्यनाथ जी है, मतलब इलेक्शन जीतते हैं, बनारस जहां से प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी है, मतलब इलेक्शन जो जीते हैं। तीसरा कि जो नेपाल से सटा ये जो मधेसी का एरिया है, मधेसी, ये सब बहुत न्यूज में था, आप जानते हो मधेसी का इशू नेपाल में दो तीन साल पहले बहुत ज्यादा था। इस क्षेत्र को हम भोजपुर क्षेत्र कहते हैं, यानी कि इसमें बिहार का भी एरिया है, इसमें ईस्टर्न उत्तर प्रदेश गोरखपुर आपका बनारस का एरिया है, और इसमें आपका जो नेपाल से सटा वाला एरिया है वो भी आता है। अब इस क्षेत्र में तो पहला आपके दिमाग में आना चाहिए कि भोजपुर किस क्षेत्र को कहते हैं। ये पूरा सब हम इंडियन ज्योग्राफी में पढ़ते हैं, जब हम भारत का भूगोल पढ़ते हैं तो उसमें हम पढ़ते हैं भोजपुर क्षेत्र के बारे में। तो भोजपुर वो क्षेत्र है, बिहार वाला एरिया, झारखंड का भी कुछ पार्ट आता है, इसमें झारखंड का भी दो तीन जिले हैं, झारखंड के भी कुछ पार्ट आते हैं, ईस्टर्न यूपी के आते हैं, और नेपाल से सटे जो मधेसी क्षेत्र है वो आते हैं। भोजपुर क्यों? क्योंकि यहाँ भोजपुरी बोली जाती है। तो पहला आपके दिमाग में क्लियर होना चाहिए कि भारत के किस क्षेत्र को भोजपुर कहते हैं। दूसरा कि यहां पर इस क्षेत्र में, इधर देखिए, इस क्षेत्र में जो साउथ वेस्ट मानसून है उसको पूर्वैया यानी कि ईस्टर्लीज क्यों कहते हैं। Why the south west monsoon in Bhojpur region is known as easterlies.
क्या हम इतना, अगर हमें ये भी नहीं पता हो लेकिन हम इतना तो सोच सकते हैं ना, इसको ईस्टर्लीज तभी कहते होंगे ये ईस्ट से आती होगी, क्योंकि मैंने आपको बताया कि विंड्स का नामकरण कैसे होता है। विंड्स का नामकरण होता है विंड्स किस डायरेक्शन से आ रही है, विंड्स किस डायरेक्शन से आ रही है। विंड्स अगर ईस्ट से आ रही है तो उसको ईस्टर्लीज, वेस्ट से आ रही है तो वेस्टर्लीज। तो अगर इसको ईस्टर्लीज कहते हैं इसका मतलब क्या है कि ये ईस्ट से आ रही होगी, तभी तो इसको ईस्टर्लीज कहते हैं। और इसका उत्तर भी बिल्कुल यही है। अब आपके दिमाग में आना चाहिए कि सर साउथ वेस्ट मानसून ये तो साउथ से आ रही है, दक्षिण पश्चिम से आ रही है, तो इसको हम पुरवैया यानी कि ईस्टर्लीज क्यों कहेंगे। अब देखिए ध्यान से देखिए, आपको पता है कि मानसून के बारे में जब आप पढ़ते हो तो मानसून के दो ब्रांचेज होते हैं। एक जो ब्रांच ये है अरबियन सी ब्रांच, जो अरबियन सागर के ऊपर से आती है, वेस्टर्न घाट से टकराती है, और एक है आपका Bay of Bengal branch, Bay of Bengal branch. यहाँ पर ये, ये क्या है, इस, इस हवा को, मानसून की हवा को इधर जाने नहीं देता है, क्योंकि यहाँ पर अराकान योमा माउंटेन से और इसके इधर, इस, इधर से आपका ट्रॉपिकल ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम भी आती है, जो कि इस वायु को इंडिया में डिफ्लेक्ट करती है। ये सब हम मानसून की थ्योरी में पढ़ते हैं। आपको पता है कि मानसून की जो थ्योरी है एक क्लासिकल थ्योरी है, यानी कि शास्त्रीय सिद्धांत है, जिसमें एडमंड हेली की बात की जाती है। सबसे पहले एडमंड हेली ने दिया था। दूसरा मॉडर्न थ्योरी जो आधुनिक सिद्धांत है, जिसमें आपका दो थ्योरी है, एक एयर मास थ्योरी जिसको रियाल ने दिया था, बाद में फ्लोन ने काम किया था, और इस एक उसमें जेट स्ट्रीम थ्योरी जिसको इन एन कोटेश्वरम ने दिया था। और कोटेश्वरम ने भी, चलिए उसमें हम बाद में बात करेंगे। अभी बस इतना समझिए कि मानसून की दो ब्रांचेज है, एक अरबियन सी ब्रांच और एक बे ऑफ बंगाल ब्रांच। जब ये बे ऑफ बंगाल ब्रांच आती है और हिमालय से, खास करके नॉर्थ ईस्ट के पहाड़ियों से, यानी कि उत्तर पूर्व जो राज्य है उन पहाड़ियों से टकराने के बाद ये जो विंड का डायरेक्शन हो जाता है वो ईस्ट की तरफ चली जाती है। पहले वो आती है नॉर्थ ईस्ट में टकराएगी, नॉर्थ ईस्ट से टकराने के बाद ये देखिए, ध्यान से देखिए आप, ये ईस्ट है, ईस्ट से वेस्ट के डायरेक्शन में चली जाती है, और इसीलिए इसको कहते हैं ईस्टर्लीज। इसीलिए इसको क्या कहते हैं, ईस्टर्लीज, यानी कि पुरवैया। कहाँ कहते हैं? भोजपुर के क्षेत्र में कहते हैं। कहाँ कहते हैं इसको? भोजपुर के क्षेत्र में कहते हैं। भोजपुर मतलब फिर से मैं बोल रहा हूँ, जिस क्षेत्र में भोजपुरी बोली जाती है। कौन सा एरिया है? ईस्टर्न उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड का कुछ क्षेत्र है, और नेपाल से जो बॉर्डर पे जो, जो एरिया उसको कहते हैं। फिर से मैं बोल रहा हूँ, इसको हम ईस्टर्लीज क्यों कहते हैं? क्योंकि बे ऑफ बंगाल की जो ब्रांचेज है मानसून की, वो आने के बाद नॉर्थ ईस्ट इंडिया, उत्तर पूर्व के राज्यों से टकराने के बाद ये पूर्व की दिशा में चलने, पूर्व से पश्चिम की दिशा में चलने लगती है, यानी कि पूर्व से आती है। ये हवा ऐसे जाती है और यहाँ टकराने के बाद फिर से आपका पूर्व से पश्चिम की दिशा में जाती है। और मैं आपको बताया हूं कि जिस डायरेक्शन से विंड आती है उस डायरेक्शन पर उसका नामकरण होता है। ये ईस्ट से आ रही है, इसीलिए इसको कहते हैं ईस्टर्लीज, पूर्वैया। कहां पर? भोजपुर के क्षेत्र में। तो जो क्वेश्चन का पहला पार्ट है कि why the south west monsoon of India is known as easterlies in the Bhojpur region. क्यों? क्योंकि ईस्ट से आ रही है। सिंपल से एक लाइन में उत्तर इसका।
नामकरण कैसे होता है विंड्स का? जिस डायरेक्शन से विंड्स आती है उस डायरेक्शन पर उसका नामकरण होता है। ये ईस्ट से आ रही है इसलिए इसको ईस्टर्लीज कहते हैं, पूर्वैया कहते हैं। पूरब से आ रही है, पूर्व से आ रही है, इसलिए इसको पूर्वैया कहते हैं। अब पूरब से क्यों आ रही है, आपको डायग्राम बना के एक्सप्लेन करना होगा कि जो बे ऑफ बंगाल ब्रांच है, जो बे ऑफ बंगाल ब्रांच है वो पहले नॉर्थ ईस्ट के माउंटेन से टकराती है, आपको पता है यहाँ सेवन सिस्टर्स है, और टकराने के बाद ईस्ट से वेस्ट के डायरेक्शन में आती है, यानी कि ईस्ट से वेस्ट के डायरेक्शन में आती है, इसीलिए इसको कहते हैं ईस्टर्लीज यानी कि पूर्वैया। तो क्या हमारा पहला क्वेश्चन का जो पहला पार्ट है वो सॉल्व हो गया? लिसन, पहला पार्ट कि why is the south west monsoon called Purvaiya easterlies in Bhojpur regions? क्यों? क्योंकि वो ईस्ट से आती है। ठीक है, दूसरा, दूसरे पार्ट पर आते हैं, how is this directional seasonal wind system influence the cultural ethos of this region. अब देखिए, ये एक्चुअली ये मेरा पार्ट नहीं है, ज्योग्राफी का, ज्योग्राफी और कल्चर का पार्ट है, लेकिन मैं डिस्कस करता हूं, डोंट वरी, क्योंकि अब चाहे मैं हूं चाहे आप हो, अब हमें होलिस्टिक तैयारी करनी होगी, हमें हर सब्जेक्ट का नॉलेज होना पड़ेगा, तभी आप ये नहीं कह सकते हो कि ज्योग्राफी का तो ज्योग्राफी ठीक है, इस तरह से नहीं कह सकते। कुछ क्वेश्चन तो ऐसे हैं जो एक्चुअली डिसाइड करना मुश्किल है कि ज्योग्राफी का है या हिस्ट्री का। जैसे पहला क्वेश्चन जो हम डिस्कस किए थे कि how the geography of India help in determining the ancient history of India, Bharat का जो भूगोल भारत के प्राचीन भारत में किस तरह से बनाने में मदद किया है या सहायक किया है, वो क्या है। अब कुछ लोग कहते हैं हिस्ट्री का क्वेश्चन है, कुछ लोग कहते हैं ज्योग्राफी का क्वेश्चन है, लेकिन एक्चुअली क्या है, हिस्ट्री और ज्योग्राफी दोनों का मिक्स है। एंशिएंट हिस्ट्री यानी एंशिएंट प्राचीन भारत एंशिएंट हिस्ट्री हो गया, और दूसरा ज्योग्राफी, दोनों का मिक्सअप है। तो हम ये नहीं कह सकते कि वो क्वेश्चन कंप्लीटली ज्योग्राफी का है या कंप्लीटली हिस्ट्री का है। अब देखिए, तो ज्योग्राफी का क्वेश्चन हमने डिस्कस कर लिया कि उसको साउथ वेस्ट मानसून को भोजपुर रीजन में पूर्वैया इसलिए कहते हैं क्योंकि वो पूर्व की दिशा से आती है। अब ये वहां की कल्चर को कैसे इंपैक्ट डालती, डालती है, वहां की संस्कृति को कैसे प्रभावित करती है, उस चीज को ध्यान से समझिए। मैंने आपको बताया कि ये जो भोजपुर का क्षेत्र है, बिहार हो गया, ईस्टर्न उत्तर प्रदेश हो गया, झारखंड का कुछ क्षेत्र हो गया, नेपाल से सटे कुछ क्षेत्र हो गया। अगर आप इस क्षेत्र के बारे में थोड़ा बहुत भी जानते हैं तो यहां पर पूरे भारत में जो पर कैपिटा इनकम है, जो पर कैपिटा इनकम है प्रति व्यक्ति आय, वो सबसे कम है। यानी कि सिंपल भाषा में यहाँ गरीबी ज्यादा है, और यही कारण है कि यहाँ के लोग दूसरे जगह एज ए माइग्रेंट काम करने जाते सबसे ज्यादा जाते हैं। पूरे भारत से सबसे ज्यादा जो माइग्रेंट है, जो प्रवासी है, दूसरी जगह काम करने वाले, वो यहीं के लोग होते हैं। क्यों? क्योंकि वहां गरीबी ज्यादा है। दूसरा, गरीबी ज्यादा, उसका बहुत सारे रीजन है, हम डिस्कस करेंगे कभी। यहाँ जनसंख्या की डेंसिटी भी ज्यादा है, पॉपुलेशन डेंसिटी यानी कि जनसं-, जनसंख्या की घनत्व भी ज्यादा है। आपको पता है कि 2011 जनगणना के अनुसार, सेंसस के अनुसार यहाँ बिहार में डेंसिटी सबसे ज्यादा है जनसंख्या की। अब देखिए, दूसरा, दूसरा कि आप ये भी जानते हो कि यहाँ पे जो लोग रहते हैं उसमें उन्होंने उनमें लिटरेसी रेट एजुकेशन सबसे कम है, लिटरेसी रेट सबसे कम है। और जब लिटरेसी रेट लोग पढ़े लिखे नहीं रहेंगे तो अच्छी रोजगार नहीं मिलेगी, गरीबी का कारण बनेगा। लिटरेसी रेट सबसे कम है इस एरिया में, बिहार का सबसे कम है और बिहार का ही मैक्सिमम क्षेत्र है भोजपुर का, यहाँ पर लिटरेसी रेट। ईस्टर्न यूपी का भी स्थिति वही है। यूपी का वेस्टर्न यूपी जो लखनऊ का वेस्ट में वो ज्यादा डेवलप है, ईस्टर्न यूपी उतनी ज्यादा डेवलप नहीं है। झारखंड के जो क्षेत्र है वही सब मिला जुला कर जो भोजपुर का क्षेत्र है वहां लिटरेसी रेट कम है। तीसरा कि यहाँ की जो क्लाइमेट है, यहाँ की जो, अब देखिए, अब चलिए इसको हम डिस्कस करते हैं थोड़ा सा, इसके बाद आते हैं। अब दो चीज मैं आपको दे रहा हूं, कैसे यहाँ की जो पुरवैया है वहां की कल्चर को कैसे प्रभावित करती है। मान लीजिए एक धनी मनी व्यक्ति है और एक गरीब व्यक्ति है। धनी मनी व्यक्ति यानी कि जो रिच पर्सन है और जो पुअर पर्सन है, दोनों में से कौन ज्यादा नेचर के करीब होगा, प्रकृति के करीब कौन सा ज्यादा होगा। अगर मान लीजिए आपके पास पैसे हैं, आपके रूम में एसी लगा हुआ है, आपको हर चीज खरीद कर खाना है और आपके पास पैसे अवेलेबल है, तो बाहर में तापमान कितना है उससे आपको फर्क नहीं पड़ता। मानसून के दौरान बारिश ज्यादा हो रही है, कम हो रही है, आपको फर्क नहीं पड़ता। लेकिन जो लोग गरीब हैं, जो पुअर पीपल है, उनको फर्क पड़ता है कि बाहर का तापमान क्या है, बारिश हो रही है नहीं हो रही है। क्यों? क्योंकि ये लोग गरीब है और जो गरीब है प्रकृति से बहुत ज्यादा लगाव में रहते हैं। क्यों? क्योंकि अगर यहाँ बारिश नहीं होगी, यहाँ का जो मैक्सिमम जनसंख्या है मोर देन 60 टू 70% जो यहाँ की जनसंख्या है वो यहाँ का एग्रीकल्चर पर डिपेंड है। अगर एग्रीकल्चर नहीं हुआ तो उनके घर में खाने के लिए भी दिक्कत हो जाएगी। अब देखिए ये पुरवैया यहाँ की कल्चर पर कैसे इंपैक्ट डालती है, हमारा क्वेश्चन वो है। अब यहाँ पर गरीबी ज्यादा है, लिटरेसी रेट काफी कम है, लोग पढ़े लिखे लोग नहीं है, खेती बाड़ी करते हैं, छोटे मोटे जानवर पालते हैं और अपना गुजारा करते हैं। अब मानसून आने से पहले, मानसून आपको पता है जून में, फर्स्ट वीक ऑफ जून आता है मालाबार कोस्ट केरला में, और धीरे धीरे आपके ये अरबियन ब्रांच है, बे ऑफ बंगाल ब्रांच है, धीरे धीरे ये पूरे भारत में आता है। अब देखिए मानसून आने से पहले अगर मैं अप्रैल और मई की बात करूं तो आपको पता है कि इस क्षेत्र में एक बहुत ही गर्म हवा चलती है, आप सब जानते हो पश्चिम से पूर्व की दिशा में, जिसको हम कहते हैं लू, और ये हवा बहुत ही ज्यादा गर्म होती है। अप्रैल मई में ये हवा बहुत ही ज्यादा गर्म होती है और बहुत तेज से तेजी से चलती है। इस हवा के कारण यहाँ के जो गरीब लोग हैं वो बहुत ज्यादा परेशान रहते हैं। यहाँ बीमारियों का कारण बनता है, वो घर से बाहर नहीं निकल सकते हैं, खेती बाड़ी तो होता ही नहीं क्योंकि मई के महीने में आप इतनी ज्यादा गर्मी रहती है। दूसरा, वो बहुत ज्यादा परेशान रहते हैं।
यहां पर नॉर्वेस्टर काल बैसाखी, तो ये तो चलिए बंगाल का पार्ट हो गया, ठीक है। अब देखिए जैसे ही अप्रैल और मई आता है लोग बहुत ज्यादा परेशान रहते हैं, खेती बाड़ी नहीं हो सकती, बाहर जाकर खेतों में काम नहीं कर सकते हैं, कुछ भी कुछ कुछ भी जानवरों को बाहर ज्यादा समय तक नहीं रख सकते हैं, लोग वहां परेशान रहते हैं। लोग वहां बहुत बेसब्री बेसब्री से इंतजार करते हैं मानसून का, क्योंकि जैसे ही मानसून आता है, जैसे ही मानसून की हवाएं आती है, जैसे ही मानसून की वजह से बारिश होना स्टार्ट होता है, यहाँ के लोग खुशी से नाचने लगते हैं। मैंने बोला ना, जो गरीब होते हैं ना वो कल्चर से, सॉरी वो आपकी नेचर से ज्यादा जुड़े होते हैं। धनी मनी व्यक्ति को ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जो गरीब है वो ज्यादा जुड़े रहते हैं। अब देखिए जैसे ही ये जो पुरवैया आती है, यानी कि साउथ वेस्ट मानसून, ये बे ऑफ बंगाल ब्रांच है, नॉर्थ ईस्ट के पर्वत से टकराने के बाद ये इस क्षेत्र में आती है और यहाँ पर बारिश देना शुरू होती है, रेनफॉल स्टार्ट होता है, तो यहाँ के लोग नाचने लगते हैं, डांस करने लगते हैं। यहाँ के लोग क्या करते हैं, बहुत सारी फेस्टिवल मनाने लगते हैं। यहाँ के लोग घर से बाहर निकलने लगते हैं। एग्रीकल्चर, धान की बुआई धीरे धीरे हो जाती है। आपको पता है जून जुलाई में पैडी, धान की खेती स्टार्ट हो जाती है। यहाँ के लोग में एक अलग सा उत्साह आ जाता है। अब बहुत सारी फेस्टिवल स्टार्ट हो जाती है, जैसे कि सावन का महीना में आप सभी को पता है कि लोग शंकर जी पार्वती जी का बोल बम जाते हैं। यहाँ पर बोल बम झारखंड में है। लोग क्या करते हैं, कई किलोमीटर यात्रा करते हैं, शिव जी का पार्वती जी का पूजा पाठ करते हैं। यहाँ बहुत सारी फेस्टिवल स्टार्ट हो जाता है। बहुत सारी फेस्टिवल है, जैसे कि कजली फेस्टिवल है, यहाँ पर स्टार्ट हो जाती है। लोग गाना गाने शुरू कर देते हैं, इनके कल्चर को प्रभावित करता है। डांस फेस्टिवल आपका ये क्या है, ये सब क्या है, कल्चर का पार्ट है। तो हम क्या कह सकते हैं कि यहाँ के लोग का जो कल्चर है वो कहीं ना कहीं पुरवैया प्रभावित करती है। क्यों? क्योंकि पुरवैया आने से पहले यहाँ का जो क्लाइमेट है वो हार्श होता है, यहाँ बहुत ज्यादा गर्मी होती है, बहुत ज्यादा दिक्कत होती है गरीब लोगों को। और यहीं जब पुरवैया आती है, पुरवैया आती है, यहाँ बारिश होने लगती है, लोग खुश हो जाते हैं। सावन का महीना आता है, शंकर जी पार्वती जी का पूजा करने लगते हैं, लोग कांवड़ यात्रा लेकर जाते हैं। एक, एक दूसरे में क्या होता है, मिलन शुरू होता है, एक दूसरे में यूनिटी आती है, लोग एक दूसरे के से बा, साथ बाहर निकलना शुरू होते हैं, मिठाइयाँ जो भी है, जो भी यहाँ पर लोग एक दूसरे के साथ पूजा पाठ करना शुरू कर देते हैं, लोग एक दूसरे के साथ त्यौहार मनाना शुरू करते हैं, डांस करना शुरू करते हैं। क्या यहाँ की कल्चर को प्रभावित कर रहा है कि नहीं कर रहा? कर रहा है। ये आपके क्वेश्चन का दूसरा पार्ट है कि पुरवैया भोजपुर के क्षेत्र के यहाँ के जो कल्चर है उसको किस तरीके से प्रभावित करती है। आपको लिखना क्या है कि पुरवैया आने से पहले, यानी कि मानसून आने से पहले अप्रैल मई का जो महीना होता है उसमें काफी तेज और गर्म हवा चलती है जिसका नाम है लू।
वो वहाँ के गरीब लोगों को काफ़ी प्रभावित करती है। ना वो घर से बाहर निकल के काम कर सकते हैं, ना खेती बाड़ी कर सकते हैं, ना अपने जानवरों को बाहर निकाल सकते हैं, बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। तो बहुत बेसब्री से वो इंतजार करते हैं मानसून का। जैसे ही मानसून जून में आता है, वहाँ पर जून के लास्ट में पहुंचता है, जैसे पहुंचता है पुरवैया की वजह से वहाँ पर बारिश होने लगती है। बारिश होती है, लोगों में एक उत्साह आता है, लोग बाहर निकलना शुरू करते हैं, खेती बाड़ी धान की बुआई शुरू हो जाती है, लोग सावन का महीना में पार्वती जी का, शंकर जी का पूजा पाठ करने लगते हैं, लोग डांस करना शुरू करते हैं, बहुत सारे वहाँ, बहुत सारे वहाँ पर चलती है वहाँ की लोकल एरिया में, और लोगों में एक उत्साह की भावना आती है। यानी कि हम कह सकते हैं कि पुरवैया इस तरीके से वहाँ की कल्चर को प्रभावित करती है, इम्पैक्ट डालती है। अब देखिए, one of the best example for the mixing of question from the two subjects, geography and culture. Best example, geography और कल्चर दोनों को मिलाकर एक नया क्वेश्चन का निर्माण हुआ है। ओके, जो कि पहला क्वेश्चन भी था, ज्योग्राफी और एंशिएंट हिस्ट्री कैसे एक दूसरे पर लिंक करता है। ठीक है, next move to the, let's move to the next question. Question ये है, और नेक्स्ट क्वेश्चन is, fjord कैसे बनते हैं, फ्योर्ड कैसे बनते हैं और ये दुनिया के कुछ सबसे सुंदर क्षेत्रों का निर्माण क्यों करते हैं। How are the fjord formed, why do they constitute some of the most picturesque area of the world. मतलब फ्योर्ड का निर्माण कैसे होता है, ये जो फ्योर्ड होते हैं इनका निर्माण कैसे होता है। दूसरा, ये इतने सुंदर, आप अगर कभी यूट्यूब पर या कभी टीवी में या कभी भी आपने देखा होगा फ्योर्ड का फोटो, तो काफी सुंदर लगते हैं। दो पहाड़ें होती है, पहाड़ों के बीच में एक घाटी जैसी नदी जैसी होती है, पानी भरा रहता है, आसपास लोग, मतलब हम देखेंगे अभी क्या होता है फ्योर्ड। तो देखिए अब फ्योर्ड होता क्या है और इसका निर्माण कैसे होता है। आप ये भी पढ़े होंगे, और जब हम ज्योग्राफी पढ़ाते हैं तो उसमें पढ़ाते हैं हम लोग कि why there are so many lakes in America, बहुत सारे लेक्स अमेरिका में क्यों है। वो एक अलग चीज है। हम आते हैं फ्योर्ड पर। फ्योर्ड का निर्माण कैसे होता है? फ्योर्ड का निर्माण दो स्टेप में होता है। Fjord is created in two steps. In first steps it is created V-shaped valley, V-shaped valley by rivers, V-shaped valley by rivers, and then U-shaped valley by glacier, by glacier. Physical geography में, जियोमॉर्फोलॉजी में आपने पढ़ा होगा कि फोर्सेस दो तरह के होते हैं। There are two type of forces. एक होता है इंडोजेनेटिक, इंडोजेनेटिक जेनेटिक, और एक होता है एक्सोजेनेटिक, एक्सोजेनेटिक।
There are two, two type of forces. Endogenetic means within the earth surface, जो धरती के अंदर होता है, इसको कंस्ट्रक्टिव फोर्सेस भी कहते हैं क्योंकि कंस्ट्रक्शन में काम करता है। एक्सोजेनेटिक फोर्सेस मतलब बाहर, एक्सो मतलब एक्सटर्नल। इसमें अगर हम बात करें तो तीन आता है, तीन तरीके से होता है। एक होता है आपका, हम डिस्कस करेंगे अभी, एक रिवर, दूसरा हम इसको डिस्कस करेंगे एक, तो जो एक्सोजेनेटिक फोर्सेस होता है रिवर यानी कि वाटर, दूसरा ग्लेशियर और तीसरा आपका विंड्स। अब देखिए जो एक्सोजेनेटिक फोर्सेस, जो इंडोजेने एक्सोजेनेटिक फोर्सेस होता है जिसमें आती है रिवर्स और ग्लेशियर। रिवर क्या करती है, पहले वी शेप्ड वैली का निर्माण करती है और उसके बाद यू शेप्ड वैली का निर्माण ग्लेशियर करता है। अब देखिए फ्योर्ड का निर्माण कैसे हुआ। आज से two to three million years ago Pleistocene ice age था। Pleistocene ice age, Pleistocene ice age में क्या था कि पूरा का पूरा एरिया ग्लेशियर से, स्नो से ढका हुआ होता। प्लीस्टोसिन आइस एज में होता क्या था कि पूरा का पूरा जो समुद्र का पानी है वो बर्फ के रूप में पूरा का पूरा जो बर्फ बन जाता था, और जिसके कारण अगर मान लो समुद्र का पानी बर्फ बन गया तो समुद्र का जो सी लेवल है वो नीचे जाएगा, सी लेवल नीचे जाएगा। अब ध्यान से सुनना, टू से three million years ago Pleistocene ice age था। उस प्लीस्टोसिन आइस एज में क्या हुआ, समुद्र का जो पानी था वो बर्फ बन गया, जो बन गया due to very less temperature, बर्फ बन जाएगा तो जो समुद्र का पानी है उसका जो लेवल है, सी लेवल है, वो नीचे जाएगा। अब देखिए सबसे पहले मैंने बताया कि जो पहला स्टेप होगा, फर्स्ट स्टेप, कि रिवर क्या करेगी, जो रिवर होगी वो वी शेप्ड वैली का निर्माण करेगी, वी शेप्ड वैली का निर्माण करेगी। कैसे, पहले रिवर ऐसे काटेगी, फिर धीरे धीरे इसको बड़ा करेगी, फिर धीरे धीरे बड़ा करेगी, यानी कि वी शेप्ड वैली का निर्माण करेगी। उसके बाद क्या होता था कि उसमें ग्लेशियर यानी कि बर्फ आकर जम जाएँगे। प्लीस्टोसिन आइस एज में क्या होगा, बर्फ उसमें जम जाएँगे। और बर्फ जैसे कि आप किसी कटोरी से, कटोरी में क्या करते हो आप, जैसे आइसक्रीम निकालते हो, आपने देखा होगा आइसक्रीम ऐसे निकाला जाता है, ऐसे निकाला जाता है। तो मान लीजिए कोई लैंड है, लैंडस्केप है, और इसमें से आपने आइसक्रीम ऐसे निकालते हो, उसी तरह जो ग्लेशियर होता है वो इस तरह से कटिंग करता है और वहां पर एक क्या होता है, वहां पर लेक्स का निर्माण होता है। वहां पर क्या होगा, एक डेप्थ का निर्माण होगा। तो पहले रिवर क्या करेगी, वी शेप्ड वैली का निर्माण करेगी और उसके बाद सेकंड स्टेप में यू शेप्ड वैली का निर्माण करेगा ग्लेशियर।
ग्लेशियर। ध्यान सुनिएगा, पहले वी शेप्ड वैली का निर्माण हुआ किसकी वजह से? रिवर की वजह से, और उसके बाद उसी में आकर बर्फ जम गया, और बर्फ क्या किया, जैसे आइसक्रीम निकाला जाता है उस तरह से यू शेप्ड का निर्माण किया। और जैसे ही प्लीस्टोसिन आइस एज खत्म हुआ तो उसमें पानी, क्यों जब प्लीस्टोसिन आइस एज खत्म हुआ तो टेम्परेचर इंक्रीज हुआ, जब टेम्परेचर इंक्रीज हुआ तो जो बर्फ है वो पिघल गया, जब बर्फ पिघल गया तो ये जो यू शेप्ड वैली थी इसमें पानी आकर जम गया, और इस तरह से फ्योर्ड का निर्माण हुआ। अब देखिए दूसरा, क्या ये जो फ्योर्ड होते हैं वो क्या धरती के किसी भी कोने में बन सकते हैं? जी नहीं, जनरली ये आर्टिक और अंटार्कटिक सर्कल के पास दिखाई देते हैं, यानी कि 66 डिग्री नॉर्थ और 66 and half degree north and 66 and half degree south में, यानी कि आर्टिक सर्कल और अंटार्कटिक सर्कल के आसपास इनका निर्माण ज्यादा होता है। नॉर्वे जो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज है, नॉर्वे हो गया, नीचे आप आ जाओ न्यूजीलैंड में आपको दिखाई देंगे, इस तरीके से ये फ्योर्ड का निर्माण होता है। तो फ्योर्ड का निर्माण कैसे होता है? दो, दो स्टेप में। और कब हुआ? ये प्लीस्टोसिन आइस एज में हुआ। प्लीस्टोसिन आइस एज आज से two to three million year से पहले था। उसमें क्या हुआ, पहले रिवर द्वारा वी शेप्ड वैली का निर्माण हुआ, उसके बाद उसमें बर्फ जम गया प्लीस्टोसिन आइस एज में, यू शेप्ड का निर्माण हुआ। और जब प्लीस्टोसिन आइस एज खत्म हुआ, जब प्लीस्टोसिन आइस एज खत्म हुआ तो क्या हुआ, उसमें पानी आकर भर गया due to melting of glaciers and snow, और उस इस तरह से फ्योर्ड का निर्माण हुआ। अब इस क्वेश्चन का दूसरा पार्ट कि ये देखने में इतना सुंदर लगता है, उसका जो पिक्चर होता है काफी सुंदर होता है, ऐसा क्यों? सी फ्योर्ड होता, अगर आपने कभी टीवी में वो भी देखा होगा तो फ्योर्ड एक्चुअली होता है कोस्टल एरिया में होगा। पहली बात कोस्टल एरिया में होगा, जो होगा कहां पर होगा? कोस्टल एरिया में होगा, कोस्टल एरिया में होगा। ये कहां पर होगा? कोस्टल एरिया में होगा। होता क्या है कि इस तरह से दो बड़े बड़े माउंटेन्स होते हैं और बीच में समुद्र का कोस्टल एरिया का, सॉरी, इस तरह से बड़े बड़े माउंटेन होते हैं और बीच में, बीच में समुद्र का पानी जाके भर जाता है, बीच में समुद्र का पानी भर जाता है। इसका निर्माण कैसे हुआ? पहले रिवर द्वारा, रिवर ने, रिवर ने क्या किया, वी शेप्ड वैली का निर्माण किया, उसके बाद ग्लेशियर द्वारा यू शेप्ड वैली का निर्माण किया गया, और इसमें बाद प्लीस्टोसिन आइस एज के बाद जब टेम्परेचर इंक्रीज हुआ तो आइस और ग्लेशियर मेल्ट हुआ और इसमें पानी जाके भर गया। इस तरह से फ्योर्ड का निर्माण हुआ। अब देखिए ये देखने में बहुत सुंदर लगता है, क्यों? क्योंकि दोनों तरफ से ऊंचे ऊंचे पर्वत रहते हैं, दोनों तरफ से ऊंचे ऊंचे माउंटेन रहते हैं और बीच में पानी होता है, बीच में पानी होता है। और ऐसा नहीं है कि वो छोटे होते हैं, जी नहीं, ये कहीं कहीं 15 किलोमीटर, 20 किलोमीटर, 50 किलोमीटर तक, नॉर्वे में आप चले जाओगे तो 30-40 किलोमीटर तक अंदर में घुसे हुए, दोनों तरफ से पर्वत है और बीच में पानी है। दूसरा, इसकी गहराई भी काफी होती है, 500 मीटर, 1 किलोमीटर तक इसकी गहराई होती है। अब देखिए अब दूसरा क्वेश्चन का जो दूसरा पार्ट है कि इतना ब्यूटीफुल, इतना सुंदर क्यों लगते हैं। पहली बात, दोनों तरफ से माउंटेन है, बीच में पानी है। अब देखिए इसमें बहुत सारी फिशेस रहती है, बहुत सारी मछली रहती है, यानी कि फिशिंग के लिए ये एरिया सुटेबल है। दूसरा, इसमें कोरल्स भी रहते हैं, कोरल्स आप जानते हो, इसमें कोरल्स भी रहते हैं और कोरल्स आपको पता है देखने में बहुत सुंदर लगते हैं। तीसरा, अब बीच बीच में क्या है कि छोटा छोटा हिल्स रहता है, छोटा छोटा, बहुत छोटा छोटा रहता है, जिसको कहते हैं स्केरिज, जिसको क्या कहते हैं, स्केरिज। अब इस स्केरिज पर, स्केरिज क्या है, स्मॉल आइलैंड्स, बहुत छोटे, बहुत छोटे छोटे आइलैंड्स है, इतने छोटे छोटे कि आप वहां एक या दो घर बना सकते हो, ज्यादा नहीं बना सकते हो। अभी जो छोटे छोटे स्केरिज है ना, जो छोटे छोटे स्केरिज है, इसको स्केरिज कहते हैं, इस पे लोग क्या करते हैं, घर बनाते हैं, होटल बनाते हैं। यहाँ पर टूरिज्म के लिए ये जो एरिया है वो काफी बेस्ट होता है टूरिज्म के लिए, क्योंकि देखने में काफी सुंदर लगता है। आप इमेजिन करो, अगर नहीं भी देखे हो तो एक इमेजिन करो कि भी दोनों तरफ से पर्वत हो और बीच में पानी हो, छोटे छोटे आइलैंड्स हो, उस आइलैंड्स पर वहाँ की गवर्नमेंट, वहाँ की सरकार द्वारा, वहाँ के बिजनेसमैन द्वारा छोटे छोटे होटल्स, रेस्टोरेंट्स आपको बनाए गए हो, टूरिज्म, लोग घूमने फिरने आए, कितना सुंदर लगेगा। तो पहला पार्ट कि फ्योर्ड का निर्माण कैसे हुआ। फ्योर्ड का निर्माण हुआ पहले रिवर द्वारा, वी शेप्ड वैली, उसके बाद ग्लेशियर, यू शेप्ड वैली, और जब प्लीस्टोसिन आइस एज खत्म हुआ तो उसमें पानी आके भर गया, फ्योर्ड का निर्माण हुआ। दूसरा कि देखने में सुंदर क्यों लगता है, दो तरफ से बड़े बड़े पर्वत रहते हैं, ठीक है, इनकी लंबाई बहुत ज्यादा होती है, ऐसा नहीं कि एक दो किलोमीटर, तीस चालीस किलोमीटर अंदर लैंड में घुसे रहते हैं। दूसरा कि इसमें दोनों तरफ से स्केरिज रहती है, स्केरिज मतलब बहुत छोटे छोटे आइलैंड्स, उस पर लोग घर बना के रहते हैं, होटल्स बनाए रहते हैं, रेस्टोरेंट रहते हैं। तीसरा कोरल्स रहती है, कोरल्स देखने में आप जान, जानते हो कोरल्स देखने में इतनी सुंदर रहती है, तो ये एरिया पूरा का पूरा ये जो पिक्चर बनाता है बहुत ही बहुत ज्यादा सुंदर हो जाता है। इस तरह से आप इस क्वेश्चन को डील कर सकते हो। और एक दो क्वेश्चन देखते हैं, एक्चुअली टाइम की कमी है। एक क्वेश्चन ये भी है, नेक्स्ट क्वेश्चन कि भारत की लंबी तटरेखा संसाधन क्षमताओं पर टिप्पणी कीजिए और इन क्षेत्रों में से प्राकृतिक खतरे के खतरे की स्थिति पर प्रकाश डालिए। Comment on the resources potential of the long coastline of India and highlight the status of natural hazard preparedness in this area. अब देखिए फटाफट इसको डिस्कस करते हैं कि भारत अपने देश का एक लंबा सा एरिया है, कोस्टल एरिया, समुद्री तट, approximately 7500 kilometre from Gujarat to Maharashtra, Goa, Karnataka, Kerala, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Orissa, आपको वेस्ट बंगाल, एक लंबी तट है। अब ये लंबी तट आपको पता है कि अगर जिस कंट्री का कोस्टल एरिया है, मैं आपको पहला क्वेश्चन में बताया था कि ट्रेड्स और व्यापार के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट एक फैक्टर है। अब देखिए आपको पता है कि exclusive economic zone, exclusive economic zone क्या होता है, दूसरा ब्लू इकोनॉमी क्या होती है, ये सारे टॉपिक इसमें आने चाहिए। ब्लू इकोनॉमी क्या होती है, तीसरा कि रिसोर्सेस क्या हो, रिसोर्सेस चौथा कि आपका फिशिंग इंडस्ट्रीज, फिशिंग इंडस्ट्रीज, पहले कोस्टल एरिया क्यों इंपॉर्टेंट है, कोस्टल एरिया क्यों इंपॉर्टेंट है, आप सब कुछ सारे के सारे इसमें आना चाहिए। एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन मतलब जो कोस्टल बाउंड्री है वहां से अप्रोक्सीमेटली 200 नॉटिकल माइल उस देश का क्षेत्र होता है। जैसे मान लीजिए भारत का मुंबई है, यहां से 200 नॉटिकल माइल उस देश का क्षेत्र होगा, रिसोर्सेज का उस देश पर कब्जा होगा, ठीक है। अब देखिए तो ये भारत का अगर समुद्री तट लंबा है तो आपका एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन भी ज्यादा एरिया में होगा। दूसरा कि ब्लू इकोनॉमी, ये आपने पढ़ा होगा ओशनोग्राफी में, नहीं पढ़े तो मैं बताऊंगा ब्लू इकोनॉमी क्या होती है। रिसोर्सेस, यहाँ पर अपने आपने सुना होगा पेट्रोलियम, बहुत सारे ऑयल्स मिलते हैं, बहुत सारे गैसेस मिलते हैं, बॉम्बे बेसिन्स आपने सुना होगा, बॉम्बे बेसिन्स, ठीक है। उसके बाद फिशिंग, आपको पता है कि अगर समुद्री तट लंबा है तो fishing one of the one of the most important occupation in the coastal area. जो लोग वहां का फिशिंग करते हैं अपना घर का खर्चा चलाते हैं। बहुत सारी चीजें हैं जो कोस्टल एरिया में, आपको पता है कि अगर कोस्टल एरिया आपका लंबा है तो आपका पास पोर्ट्स होंगे, यहाँ पर क्या होंगे, पोर्ट्स यानी कि बंदरगाह होंगे। अगर बंदरगाह होंगे तो एक्सपोर्ट और इंपोर्ट में एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए नेपाल है, नेपाल में कोई बंदरगाह नहीं है, लैंडलॉक कंट्री है, तो उसको कोई भी चीज अपने देश में लाना हो दूसरे देश से या दूसरे देश भेजना हो, उसको ज्यादा दिक्कत होगी, उसको ज्यादा रिसोर्सेज की यूटिलाइजेशन करना पड़ेगा। लेकिन भारत, आपको पता है कि जो पानी का पानी का जो ट्रांसपोर्टेशन होता है सबसे चीपेस्ट होता है, सबसे सस्ता होता है। भारत का इतनी लंबी समुद्री तट है जहां पर बहुत सारे पोर्ट्स है, जहां पर बहुत सारे बंदरगाह है, जिसके माध्यम से हम चीजों को इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करना हमारे लिए आसान हो जाता है। ये पहला क्वेश्चन का पहला पार्ट हो गया कि कोस्ट लाइन का जो जो इंपॉर्टेंस है आप उसमें बताओ। कोरल्स हो गया, टूरिज्म हो गया, आपको पता है बहुत सारे, जैसे जो गोवा है, गोवा स्टेट है, गोवा स्टेट का इकोनॉमी है वो वहाँ की टूरिज्म पर बहुत ज़्यादा निर्भर करती है। लोग बहुत ज़्यादा, हजारों लाखों लोग जाते हैं गोवा घूमने के लिए, तो वहाँ की जो इकोनॉमी है टूरिज्म पर डिपेंड करती है। बहुत सारे लोग समुद्र घूमने जाते हैं तो वहाँ की जो टूरिज्म है वो कोस्टल लाइन पर डिपेंड करती है। इस तरह से आप कोस्ट लाइन का इंपॉर्टेंस बता सकते हैं। दूसरा कि नेचुरल हैजार्ड प्रिपेयर्डनेस, कि जो नेचुरल, जैसे कि मान लो साइक्लोन्स आता है, सुनामी जाता है, वेव्स एंड टाइड्स अगर बहुत ज्यादा आ जाती है तो उसके हम कैसे बच सकते हैं, उसका जो नेचुरल हैजार्डनेस है उसका प्रिपेयर्डनेस कैसे कर सकते हैं, ये हम डिस्कस करेंगे आपका जब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन एक डिस्कस करते हैं। तो टाइम की कमी है। Why is the world today conferred with the crisis of ability of and the access of fresh water resources? अब देखिए, आपको पता है कि ज्योग्राफी में, ज्योग्राफी का जो सिलेबस दिया है upsc द्वारा, उसका जो सेकंड पार्ट है वो है रिसोर्सेस। हमें रिसोर्सेस के बारे में, और water is one of the most important resources for the survival of plant and animals for the flora and fauna on the surface of the earth. अब देखिए, ध्यान सुनिए मेरी बात, अपने अर्थ का जो 71%, जो 71% एक्चुअली 71% जो एरिया है वो क्या है? वो पानी है। वो क्या है? वाटर है। Approximately 70% of the earth surface is covered with water, but the problem is that कि जो पानी है, मैक्सिमम जो पानी है, जो इसका 97%, 97% जो वाटर है वो क्या है? वो सेलाइन है। वो क्या है? सेलाइन है, मतलब उसमें नमक की मात्रा बहुत ज्यादा है। समुद्र का जो पानी होता है उसमें नमक की मात्रा बहुत ज्यादा है, लवणता ज्यादा है, जिस पानी को आप ड्रिंकिंग पर्पस के लिए यूज नहीं कर सकते हो। यानी कि एक कहावत है कि वाटर इज ए स्कार्स, मतलब fresh water is a scarce resources in plenty, मतलब पानी बहुत ज्यादा है हमारी धरती के सतह पर, लेकिन फिर भी उसकी कमी है। होने के लिए बहुत ज्यादा है लेकिन फिर भी उसकी कमी है। क्यों? क्योंकि जो सेवन, जो 97% जो वाटर है, पहला पॉइंट समझिए कि अर्थ का 70% एरिया में, एक्चुअली 71% एरिया क्या है? पानी से ढका हुआ है, ये आप सब जानते हो। और उस 71% एरिया में जो पानी है उसका 97% पानी क्या है? सलाइन, यानी कि उसमें नमक की मात्रा ज्यादा है। यानी कि सब मिला जुला कर तीन परसेंट, ओनली थ्री परसेंट जो वाटर है वो क्या है? 3% वाटर क्या है? अवेलेबल है किसके लिए? किसके लिए? Fresh water, fresh water. लेकिन प्रॉब्लम ये है कि ये जो 3% पानी है ना, इसको भी हम डायरेक्ट, ये हमारे लिए अवेलेबल नहीं है ड्रिंकिंग पर्पस के लिए। क्यों? क्योंकि इस 3% पानी में जो 98% अप्रोक्सीमेटली जो पानी है वो है आपका पोलर रीजन में, पोलर रीजन में in the form of ice and glaciers in north pole and south pole. आप चीजों को समझिए कि पानी तो हमारे धरती के सरफेस पे 70% एरिया में है, उससे भी ज्यादा है। उसमें से जो 97% पानी है वो सेलाइन है, यानी कि उसमें नमक है, उसको हम यूज नहीं कर सकते। बचा 3%। 3% में भी जो मैक्सिमम पानी है वो नॉर्थ पोल और साउथ पोल में आपका in the form of snow and glacier है, बाकी ग्राउंड वाटर के अंदर है, यानी कि जमीन के नीचे है। हमारे पास पानी पीने के लिए बहुत कम है। और वहीं पूछा जा रहा है कि जो ये फ्रेश वाटर है उसकी क्राइसिस है पूरे वर्ल्ड में। आज पूरे वर्ल्ड में जो मेजर सिटी है, चाहे वो अपना इंडिया हो, जो मेजर सिटीज है, सारे सिटीज में ये ड्रिंकिंग वाटर का एक बहुत बड़ा क्राइसिस है। आप पढ़ते होगे न्यूज में हमेशा आता होगा, Bangalore one of the most developed city in the country, electronic city कहा जाता है। सब दुनिया के जो भी बड़ी बड़ी इंडस्ट्री, जो, जो बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज है, खास करके जो आपके इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री है, उसका वहां पर सेंटर है। लेकिन वहां पर वाटर क्राइसिस पिछले कुछ सालों से बहुत ज्यादा हो गया है। और सिर्फ बेंगलोर में नहीं, बाकी सारे शहरों में भी, चाहे दिल्ली का चाहे दिल्ली हो, चाहे कोई भी शहर हो, water crisis one of the most important issue in the cities. आप हमेशा सुनते होंगे, जब मैं मतलब पिछले 10 साल से लगभग सुन रहा हूँ, जब से थोड़ा बहुत समझदारी हुई है कि कावेरी वाटर डिस्प्यूट, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, और आज तक ये डिस्प्यूट सोल्व नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि जो फ्रेश वाटर की जो ये है वो रिक्वायरमेंट जो है फुलफिल हो ही नहीं रही कहीं भी। और ये सिर्फ इंडिया की बात नहीं करे, पूरे वर्ल्ड में। अब इसके रीजन क्या क्या है? जो फ्रेश वाटर, पहला तो प्रॉब्लम ये है कि ये रिसोर्सेस ही कम है। पहला प्रॉब्लम क्या है कि इसकी रिसोर्सेस ही कमी है। दूसरा कि इसका वेस्टेज ज्यादा है, वेस्टेज ज्यादा है। दूसरा, इसकी जो भी पानी है उसकी, उसमें पोल्यूशन ज्यादा हो रहा है, प्रदूषण बहुत हो रहा है। तीसरा कि जो भी फ्रेश वाटर अवेलेबल है उसका 70% कहाँ जाता है? एग्रीकल्चर में। जो भी फ्रेश वाटर आज अवेलेबल है उसका 70% कहाँ जा रहा है? आपका एग्रीकल्चर में जा रहा है। और एग्रीकल्चर में जब हम पानी इस्तेमाल करते हैं तो उसमें हम सिर्फ और सिर्फ पानी इस्तेमाल नहीं करते हैं, हम इंसेक्टिसाइड्स और पेस्टिसाइड्स का भी इस्तेमाल करते हैं। और जब फर्टिलाइजर, इंसेक्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स जब पानी में जाता है वो क्या होता है? खत्म तो थोड़ी खत्म नहीं हो जाता है। वो क्या होता है, उस वो पानी के साथ तालाब में या नदी में जाता है और वहां के पानी को पोल्यूटेंट करता है। तो क्या हम कह सकते हैं कि due to urbanisation, due to increase in population, अब देखिए पानी तो उतना ही है, रिसोर्सेज तो उतना ही है, लेकिन डे बाय डे वर्ल्ड में पॉपुलेशन बहुत तेजी से बढ़ रही है और खास करके अपने भारत नंबर वन आ चुका है, आपको पता है, चाइना हम चाइना को हम पीछे छोड़ चुके हैं। तो अगर पॉपुलेशन बढ़ेगा तो सिंपल सी बात है कि जो वाटर की रिक्वायरमेंट है, जो वाटर की नीड्स है वो भी बढ़ेगी। लेकिन दिक्कत तो ये है ना कि ये रिसोर्सेस ही कम है, वाटर की जो ये वो तो नहीं बढ़ रहा है, क्या बढ़ रहा है? पॉपुलेशन बढ़ रहा है। जहां पर पहले सौ लोग रहते थे आज हजार लोग रह रहे हैं, तो पानी की तो कमी होगी, सिंपल सी बात है। दूसरा, जो लोग पानी यूज करते हैं उस पानी का सही से रीट्रीटमेंट नहीं होता है। ऐसा नहीं है हम पानी यूज करते हैं और मैक्सिमम जो पानी होता है जो भी हम घर में यूज करते हैं उसका रीट्रीटमेंट नहीं होता, वो पानी वेस्टेज हो जाता है। जो इंडस्ट्रीज, एग्रीकल्चर के बाद एग्रीकल्चर में सबसे ज्यादा फ्रेश वाटर का इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद आप इंडस्ट्रीज, कोई भी इंडस्ट्रीज हो, कोई भी फैक्ट्रीज हो, उसमें large amount of water use किया जाता है, चाहे वो कपड़ा इंडस्ट्रीज हो, चाहे वो कोई भी इंडस्ट्रीज हो, चाहे वो आपका चमड़ा की इंडस्ट्रीज हो, large amount of water use किया जाता है। ये सब क्या है? कारण है due to for the shortage of fresh water on the surface of the earth. Okay, तो इस तरीके से आप आंसर लिख सकते हो। एक तो जो फ्रेश वाटर है वो पहले से कम है, उसके बाद जो हमारी एक्टिविटीज है, इंक्रीजिंग पॉपुलेशन, अर्बनाइजेशन, इंडस्ट्रीज, आपका उद्योगीकरण, आपका क्या हो रही है जैसे इंडस्ट्री, ये सब इसकी वजह से और कम होता चला जा रहा है और इसकी वजह से कम होता चला रहा है। इसमें क्या क्लाइमेट फैक्टर्स भी आप ला सकते हो। Due to climate change, due to climate change, global warming, the average increase in the average the increase in the average temperature of the earth surface. और जब अर्थ सरफेस का एवरेज टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है तो जो भी फ्रेश वाटर पोल्स पर, नॉर्थ पोल और साउथ पोल पर या ग्लेशियर तिब्बतन प्लेट्यू पर है, वो बहुत तेजी से पिघल रहे हैं। और जब वो पिघल रहे हैं तो समुद्र में जा रहे हैं, यानी कि डे बाय डे जो फ्रेश वाटर है उसकी मात्रा क्या हो रही है? कम हो रही है। उसकी मात्रा क्या हो रही है? कम हो रही है। तो ये और भी आने वाले समय में ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम बन सकता है, क्योंकि आने वाले समय में जनसंख्या तो बढ़ेगी, फ्रेश वाटर धीरे धीरे क्या होगा? कम होगा। जो भी नॉर्थ पोल साउथ पोल पर जो भी ग्लेशियर्स पर है वो क्या हो रहा है? धीरे धीरे कम हो रहे हैं। और गेटिंग my point? Next, जैसे एक क्वेश्चन ये था, बाकी क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट टाइम। ये क्वेश्चन ये था, लिसन केयरफुली, कि 1960 के दशक में शुद्ध खाद्य आयात के से भारत विश्व में एक शुद्ध का निर्यातक के रूप में उभरा है, कारण दीजिए। From being net food importer in 1960, India has emerged as the net food exporter to the world. यानी कि 1960 से पहले, मेरी बात ध्यान सुनिए, 1960-70 से पहले भारत नेट इंपोर्टर था खाने का। हम हर चीज व्हीट आपको पता है यूएसए से मंगाते थे, और 1960 के बाद हम नेट एक्सपोर्टर हो गए, यानी कि हम दूसरे देशों को अपना पेट तो पाल ही रहे हैं, अपना पेट तो भर ही रहे हैं, अपने साथ दूसरे देशों का भी पेट भर रहे हैं, पाल रहे हैं। अब देखिए, इतना क्वेश्चन देखने के बाद आपको दिमाग में आ गया होगा, मैक्सिमम लोग समझ गए होंगे कि क्वेश्चन किसको इंडिकेट कर रहा है। क्वेश्चन सिंपल सी बोल रहा है कि जो फूड 1960 से पहले फूड हम क्या करते थे, दूसरे देशों से मंगाते थे अपने देश के लोगों को खिलाने के लिए। आपने वो सारी कहानी पढ़ा होगा कि हम जो गेहूं था, व्हीट है, हम यूएसए से मंगाते थे, और यूएसए सबसे खराब क्वालिटी का गेहूं हमारे देश में भेजता था, जो वहाँ के गाय भैंस सुअर वहाँ के जानवरों को खिलाया जाता था। और वो भी 1965 में जब इंडिया पाकिस्तान का वार हो रहा था तो यूएसए ने उसका उस पर भी रोक लगा दिया था, जिसकी वजह से हमारे देश में काफ़ी दिक्कत हुई। लाल बहादुर शास्त्री जो जिन्होंने नारा दिया जय जवान जय किसान, उसके बाद हम क्या हुए धीरे धीरे ग्रीन। अब देखो ये क्वेश्चन इतना पढ़ने के बाद आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कि क्वेश्चन किसके बारे में पूछा जा रहा है। ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है indirectly about the green revolution, हरित क्रांति के बारे में। और ये क्वेश्चन इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि जो father of green revolution in India थे एम एस स्वामीनाथन, उनकी डेथ हुई है अभी कुछ दिन पहले। M S Swaminathan, the father of Indian green revolution, कुछ दिन पहले उनकी डेथ हुई है, ठीक है। तो ये ग्रीन रिवोल्यूशन पर था। अब ग्रीन रिवोल्यूशन से जितने टॉपिक है, जितने रिलेटेड पॉइंट है, वो आपको इसमें लिखना है कि ग्रीन रिवोल्यूशन भारत के किस क्षेत्र में हुआ, क्या कारण थे, क्या ही नहीं थे। दूसरा, अब ग्रीन रिवोल्यूशन 2.0 भी गवर्नमेंट सोच रही है आने के लिए, लेकिन 2.0 किस चीज में, अब व्हीट और राइस में नहीं, अब हम ला रहे हैं माइलेट्स में, पल्सेस में। खास तौर पर हमारे देश में दाल की कमी है, क्योंकि दाल सबसे ज़्यादा न्यूट्रिशन अपने देश में माना जाता है, क्योंकि बहुत सारे जनसंख्या अपने देश में वेजिटेरियंस है, वो क्या करते हैं, सिर्फ दाल से न्यूट्रिशन प्राप्त करते हैं। तो जो ग्रीन रिवोल्यूशन 2.0 लाने, लाने की सोच रही है गवर्नमेंट, वो पल्सेस के बारे में सोच रही है, पल्सेस के बारे में, क्योंकि हमारे देश में पल्सेस की कमी है। सी, खास बात यह है कि India is the biggest producer of pulses in the world. सबसे ज्यादा पल्सेस जो दाल होती है इंडिया ही प्रोड्यूस करता है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि in spite of producing the maximum amount of pulses, we are pulses deficit country in the world. हमारे पास पल्सेस की कमी है, क्यों? क्योंकि जनसंख्या ज्यादा है। दूसरा, अपनी जो संस्कृति है भारत में, आपको पता है कि दाल तो चाहिए, कम से कम एक टाइम तो दाल चाहिए, पूरे जनसंख्या को कम से कम एक, एक टाइम दाल चाहिए। तो पल्सेस का ऐसा नहीं कि प्रोडक्शन हमारे देश में कम होता है, जी नहीं, सबसे ज्यादा हम प्रोडक्शन करते हैं, लेकिन इन स्पाइट ऑफ डेट क्या होता है, कमी हो रही है। क्यों कमी हो रही है? क्योंकि, क्योंकि जनसंख्या ज्यादा है और अपने कल्चर में दाल तो बनता है भाई, दाल तो बनता है, ठीक है। तो अब भारत सरकार सोच रही है कि ग्रीन रिवोल्यूशन 2.0 लाने की जरूरत है, और कहां लाया जाएगा? इस एरिया में लाया जाएगा। क्यों? क्योंकि इस एरिया का जो सोइल है वो फर्टाइल अभी ठीक ठाक है। लेकिन आपको पता है कि ग्रीन रिवोल्यूशन आया तो उसके फायदे भी हुए, नुकसान भी हुए। फायदे क्या हुए कि पहले हम अपने पेट पालने के लिए, अपने पेट को भरने के लिए दूसरे देशों से बेसिक जो गेहूं, आटा, चावल था हम दूसरे देशों से लेते थे। लेकिन जैसे ही ग्रीन रिवोल्यूशन आया, 10 साल में हमने स्थिति को बिल्कुल पलट दिया। पहले हम नेट इंपोर्टर थे, अब हम नेट एक्सपोर्टर हो गए। क्या हुआ? हम दूसरे देशों को देना शुरू कर दिए कि व्हीट और राइस का प्रोडक्शन बहुत ज्यादा हुआ। ये सारे फायदे हुए, हम अपना सेल्फ डिपेंडेंट हो गए इन द फूड सिक्योरिटी, खाद्य सुरक्षा पर हम क्या हुए? सेल्फ डिपेंडेंट हो गए, आत्मनिर्भर हो गए। लेकिन खराबियां क्या थी? खराबियां यह थी कि जिस जिस क्षेत्र में ग्रीन रिवोल्यूशन आया, पंजाब, हरियाणा, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश, वहां की सोइल बिल्कुल इनफर्टाइल हो चुकी है। उस मिट्टी का जो उपजाऊ मिट्टी जो है वो बिल्कुल इनफर्टाइल हो चुकी है। अभी बिना फर्टिलाइजर यूज किए हुए पंजाब, हरियाणा, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में आप व्हीट और राइस किसी चीज का प्रोडक्शन नहीं कर सकते हो। क्यों? क्योंकि यहाँ के farmers excess amount of water use कर लिए, फर्टिलाइजर बहुत ज्यादा यूज किए, गवर्नमेंट ने सब्सिडी दिया, बहुत सारे फैक्टर थे, हम कभी डिस्कस करेंगे। तो जहां एक मोटा मोटी समझिए कि जहां ग्रीन रिवोल्यूशन आया वहां पर क्या हुआ, वहां पर फर्टिलिटी, सोइल का फर्टिलिटी डाउन हो गया, सोइल का फर्टिलिटी डाउन हुआ है, पानी ज्यादा इरिगेशन के कारण वहां के जो मिट्टी है उसमें सैलिनिटी ज्यादा आ गई है, लवणता ज्यादा आ गई है, जो कि और सोइल की फर्टिलिटी को कम कर दिया है। दूसरा, अब गवर्नमेंट सोच रही है कि जो ईस्टर्न, ये बिहार हो गया, झारखंड हो गया, वेस्ट बंगाल, यहाँ पर ईस्टर्न उत्तर प्रदेश हो गया, वहां पर ग्रीन रिवोल्यूशन 2.0 लाने की बात है, और किसके पल्सेस के बारे में बात है। ओके, तो बाकी क्वेश्चन हम नेक्स्ट टाइम डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you, thank you all of you.